जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Dreamers Academy के यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं Parallel Plate Capacitor के numerical, जिसमें हम बहुत ही शानदार वीडियो आप सभी के लिए रहने वाली है, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं कि सर Parallel Plate Capacitor के अंदर कैपेसिटेंस का मान किस तरीके से निकाला जाता है, इंड्यूस चार्ज का मान कैसे निकालते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस कैसे निकालते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे निकालते हैं। अगर कैपेसिटर के अंदर मैं डाइलेक्ट्रिक स्लैब को इंट्रोड्यूस कर देता हूं तो हम कैपेसिटेंस का मान कैसे निकालते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो बहुत ही शानदार आप सभी के लिए रहने वाली है, बस आपको लास्ट तक ये वीडियो देखनी है बच्चे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सर जब हमारे सामने आपको सबको पता है कि सर कैपेसिटर क्या होता है, कि सर कैपेसिटर जो चार्ज को स्टोर करने वाली डिवाइस है, जिस पर नेट चार्ज का मान कितना रहता है मेरे बच्चे, जीरो रहता है। और ये आपका किस प्रिंसिपल पर बेस्ड होता है, इंडक्शन प्रिंसिपल पर बेस्ड होता है। बात ये नहीं थी, बात हमारे सामने ये थी, कई स्टूडेंट्स का सवाल ये आता है कि सर हमें न्यूमेरिकल्स करने में दिक्कत होती है, थ्योरी तो याद हो जाती है सर, फॉर्मूला भी याद हो जाता है, पर ये नहीं समझ में आता है इसको इंप्लीमेंट कैसे करा जाए। तो इन सभी बातों का जवाब जब आप इस वीडियो को देखेंगे तो आप डेफिनेटली आपके अपने अंदर एक डेफिनेटली एक अलग ही कॉन्फिडेंस महसूस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। जब मैं कहता हूं कि सर डायलेक्ट्रिक स्लैब को इंट्रोड्यूस करते हैं तो किस तरीके से निकालते हैं, K epsilon naught A upon D. A क्या है यहां पर, प्लेट का एरिया है, और डी क्या है मेरे बच्चे यहां पर, डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट है। बोलो बात क्लियर है क्या? अच्छा, एयर के लिए कितना होता है 1, वाटर के लिए 81 और मेटल के लिए कितना होता है मेरे बच्चे, इनफाइनाइट होता है। अगर मैं डायलेक्ट्रिक स्लैब को पार्शियली इंट्रोड्यूस करता हूं टी थिकनेस का, तो हमारे सामने कैपेसिटेंस का मान कैसे निकाला जाता है, आपका आंसर क्या होगा, epsilon naught A upon D minus T plus का टी अपॉन के। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। सभी लोग देखेंगे मेरे बच्चे, क्वेश्चन नंबर 1 आपकी स्क्रीन पर यह रहा। क्या कह रहा है कि सर हमारे सामने एक Parallel Plate Capacitor है। बिल्कुल सर, जैसे जैसे क्वेश्चन को सबसे पहले केयरफुली रीड करना है, देन आपको अपने हाथ से घा-, अ, जो इंफॉर्मेशन दी गई है उसको लिखते हुए जाना है। चलिए, मैंने क्या कहा कि सर आपके सामने Parallel Plate Capacitor का मान कितना दिया हुआ है, आपको दिया गया है कि जब उनके बीच में एयर है तो हमारे सामने कैपेसिटेंस का मान कितना दिया गया है, 8 पिकोफैराड का मान दे रखा है। बोलो बात क्लियर है? और ये किसके बराबर होता है मेरे बच्चे, epsilon naught A upon D के बराबर होता है। उसने कहा कि if the capacitance between the distance between the plate reduced half, अगर मैं इसकी डिस्टेंस को क्या कर देता हूं मेरे बच्चे, हाफ कर देता हूं, तो नया कैपेसिटेंस का मान कितना आ जाएगा, आपका आंसर होगा सर डी बाई टू करेंगे तो न्यू कैपेसिटेंस कितना आएगा मेरे बच्चे, जल्दी बताइए यहां से, 2 into epsilon naught into D A upon D.
और कह रहा है कि sir the space between them is filled by a substance of dielectric constant. इसमें जो डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट आपके सामने इंट्रोड्यूस करा गया है उसका मान कितना है मेरे बच्चे, 6, यानी कि ये हो जाएगा के epsilon naught A upon D के बराबर। तो यहां से K का मान अगर मैं यहां पर रखता हूं तो K का मान कितना था मेरे बच्चे, 6, और ये epsilon naught A upon D का मान आपको दे रखा था, कितना दे रखा था मेरे बच्चे, 8 दे रखा था। तो C का मान नया वाला कैपेसिटेंस कितना आ जाएगा सर, 2 इंटू ये epsilon naught A upon D का मान कितना है मेरे बच्चे, 8 पिकोफैरेड मल्टीप्लाई बाय 6 कर देंगे, 6 8 दूनी 16 और 16 छह छियानवे, यानी कि कितना हो जाएगा 96 पिकोफैरेड के बराबर हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 2। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन देखेंगे मेरे बच्चे, मजा आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 2 सभी लोग ध्यान से सुनेंगे। सर कैपेसिटेंस का मान तो सभी लोग निकाल लेते हैं, put the value and get the answer. C बराबर epsilon naught A upon D के बराबर होता है। अब मैंने कहा कि सर ये है मेरे सामने Parallel plate capacitor और आपको इसका एरिया कितना दे रखा है मेरे बच्चे, 100 सेंटीमीटर स्क्वायर, या you can say that 100 into ten to की पावर माइनस फोर मीटर स्क्वायर। बात क्लियर है क्या? अब कहा गया कि the intensity of the electric field between the capacitor, electric field की इंटेंसिटी का मान कितना दे रखा है आप सबको पता है, प्लस से अवे होती है और माइनस के टुवर्ड्स होती है, और ये कितना दे रखा है 100 न्यूटन पर कूलाम के बराबर दी गई है। अब आपको क्या निकालना है, find the charge induce on each plate, आपको Q का मान निकालना है। सर हमने एक ही फॉर्मूला याद है, Q बराबर CV होता है, और Q बराबर अगर मेरे बच्चे C इंटू we के बराबर होता है, मुझे चार का, चार्ज का मान निकालना है। तो आपको इतना तो पता होगा सर C किसके बराबर होता है मेरे बच्चे, आपका आंसर होगा epsilon naught A upon D into में क्या लिख दूंगा मेरे बच्चे, V के बराबर लिख दूंगा। अब आप कहोगे सर पोटेंशियल का मान कैसे निकाला जाए। अगर मैं पोटेंशियल की बात करूंगा तो आप सबको पता होना चाहिए इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल ग्रेडियंट के बीच में क्या रिलेशन होता है। E बराबर क्या होता है, dV by dr। इनके बीच में पोटेंशियल कितना है मेरे बच्चे V, और इनके बीच की डिस्टेंस कितनी है d। तो यानी कि V किसके बराबर आ जाएगा मेरे बच्चे, ED के बराबर आ जाएगा। क्या मैं V की वैल्यू को उठाकर यहां पर पुट कर सकता हूं? यस सर, पुट कर सकते हैं। यानी कि V का मान अगर मैं यहां पर रखूंगा E इंटू डी, तो D से D कैंसिल आउट हो जाएगा। तो चार्ज का मान कैसे निकालोगे मेरे बच्चे, एप्सिलॉन नॉट कितना है 8.85 मल्टीप्लाई बाय टेन टू की पावर माइनस ट्वेल्व। एरिया कितना है मेरे बच्चे, क्या मैं इसको टेन टू की पावर माइनस टू लिख सकता हूं क्या? बिल्कुल लिख सकते हो सर। मल्टीप्लाई बाय ई का मान कितना है 100, 100 का मतलब हो गया टेन टू की पावर कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा।
तो ये टेन टू की पावर प्लस टू है, ये माइनस टू है, कैंसिल आउट हो जाएंगे। आंसर कितना आ जाएगा, 8.85 मल्टीप्लाई बाय टेन टू की पावर माइनस ट्वेल्व, इतने कुलाम आंसर आ जाएगा। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? आइए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन मेरे बच्चे, बहुत अच्छा क्वेश्चन देख लो, आपको इंक्रीमेंट मिल रहा होगा जब आप क्वेश्चन को लेवल को देखते हुए जाएंगे। चलिए आइए, अब मैंने कहा आपसे कि सर मेरे सामने एक Parallel प्लेट कैपेसिटर है जिसका मान कितना है मेरे बच्चे, 90 पिकोफैरेड के बराबर है। सर बहुत बढ़िया। जब हमारे सामने कुछ कंडीशन इस तरीके से दी गई है, सी का मान कितना है मेरे बच्चे, 90 पिकोफैरेड के बराबर है, connected to a battery of EMF कितना दे रखा है मुझे, वी का मान कितना दे रखा है मेरे बच्चे, 20 वोल्ट के बराबर दे रखा है। अब ये कह रहा है कि सर इसमें डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, अर्थात एक इंसुलेटर प्लेट है जिसका K का मान कितना है फाइव बाई थ्री, इसके अंदर मैंने इंट्रोड्यूस करा इसके अंदर बिटवीन द प्लेट। मैंने कुछ इस तरीके से, मैं आपको सेकंड वाले पार्ट में बनाकर दिखा रहा हूं, मतलब आपने इसको कुछ इस तरीके से इंट्रोड्यूस कर दिया। जब आपने इसको यहां पर डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट यहां पर भरा और उसका मान कितना था मेरे बच्चे, फाइव बाई थ्री, तो अब आपको निकालना है कि सर यहां पर कितना चार्ज हमारे सामने इंड्यूस्ड हो जाएगा। मैंने कहा सर इनिशियली जो चार्ज था वो किसके बराबर था, Q बराबर सीवी के बराबर था। जब आपने डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट को इंट्रोड्यूस कर दिया तो हमारे सामने चार्ज कितना हो गया मेरे बच्चे, C डैश इंटू वी के बराबर हो गया है। बात समझ में आ रही है? तो इंड्यूस चार्ज का मान कैसे निकालूंगा सर? आपका आंसर क्या होगा सर, इनमें से ये टोटल चार्ज जो था, जब आपने डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट को भरा तो चार्ज कितना आ गया, क्यू डैश, यानी कि इंड्यूस चार्ज का मान किसके बराबर आ गया मेरे बच्चे, आपका आंसर होगा क्यू डैश माइनस क्यू के बराबर आ जाएगा। भैया जब आप किसी भी इलेक्ट्रिक डायइलेक्ट्रिक सब्सटेंस को इंट्रोड्यूस करते हैं तो कैपेसिटेंस का मान बढ़ जाता है, तो चार्ज का मान भी क्या हो जाता है, इंक्रीज कर जाता है। तो अगर मैं यहां पर बात करूंगा कि सर हमारे सामने क्यू डैश कैसे निकालोगे और वी का मान कैसे निकालोगे, वेरी इजी सर। आइए सर, सी का मान किसके बराबर है मेरे बच्चे, सी है मेरे सामने 90 पिकोफैरेड के बराबर, यानी कि 90 इंटू टेन टू की पावर माइनस ट्वेल्व, और वी का मान कितना है मेरे बच्चे, 20 के बराबर है, 9 दूनी 18, यानी कि वन, अ, एटीन इंटू टेन टू की पावर माइनस टेन लिख सकते हैं। बोलो बात क्लियर है? या मैं अगर मैं इसी को और क्या लिखता हूं मेरे बच्चे, Q का मान कितना आ जाएगा, या मैं इसको लिख सकता हूं 1.8 इंटू टेन टू की पावर माइनस के नाइन कुलम। अरे लिख सकते हैं क्या मेरे बच्चे? आप मुझे खुद बताइए, क्या नाइन टू जा एटीन, एटीन इंटू टेन टू की पावर माइनस टेन, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो गए, ठीक है, तो यानी कि Q का मान मेरे सामने कुछ इसके बराबर आ गया है।
अब हम क्यू डैश निकालते हैं, उन दोनों का डिफरेंस कर दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। क्यू डैश कैसे निकालोगे? सी डैश, सी डैश किसके बराबर है मेरे बच्चे? के इंटू सी के बराबर हो जाएगा। मल्टीप्लाई बाय कितना कर दोगे मेरे बच्चे? वी के बराबर कर दोगे। सर के का मान कितना है यहां पर? आपका आंसर होगा सर फाइव बाई थ्री है। सी का मान कितना है? 90 पिको फेरेड के बराबर है, 90 इंटू टेन टू के पावर माइनस ट्वेल्व। क्या आपको वी का मान दे रखा है? रखिए भैया, वी का मान है सर 20, तो 20 रख दिया। आइए भैया, 3 से मल्टीप्लाई करा 30 आ गया, पांच तिया पंद्रह और पंद्रह दुन्नी कितना हो गया मेरे बच्चे? 30, और दो जीरो मल्टीप्लाई कर देंगे टेन टू की पावर माइनस टेन, या you can say that three into ten to की पावर माइनस नाइन कूलाम के बराबर आ गया है। अब क्यू डैश का मान आया कि थ्री इंटू टेन टू की पावर माइनस नाइन, और क्यू का मान कितना था? One point eight into ten to की पावर माइनस नाइन। इन दोनों का डिफरेंस कर देंगे तो आंसर कितना आ जाएगा मेरे बच्चे? यहां से आप इनका डिफरेंस करिएगा, थ्री इंटू टेन टू की power minus nine, one point eight into ten to की पावर माइनस नाइन, यानी कि one point two into ten to की पावर माइनस नाइन, और माइनस नाइन को क्या लिख सकता हूं? नैनो कूलाम लिख सकता हूं। बात क्लियर है मेरे बच्चे? चलिए आइए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस तरीके से है, सभी लोग ध्यान से सुनेंगे। बिल्कुल सिमिलर पैटर्न के क्वेश्चन करा रहा हूं, फिर उसके बाद आपको कुछ अलग क्वेश्चन देखने को मिलेंगे अच्छे अच्छे लेवल के। अब आपके सामने क्या कहा गया कि सर एक Parallel plate capacitor है जिसका आपके सामने एरिया कितना दिया गया है बच्चे, सिक्स इंटू टेन टू की power minus three metre square. Plate का सेपरेशन कितना है? थ्री एम एम। बहुत बढ़िया सर, थ्री इंटू टेन टू की पावर माइनस थ्री लिख सकते हैं। आपको कैपेसिटेंस का मान निकालना है, वेरी गुड। कैपेसिटेंस कैसे निकालोगे? Epsilon naught into A upon D के बराबर लिख दोगे। एप्सिलॉन नॉट का मान कितना होता है? 8.85 मल्टीप्लाई बाय टेन टू की पावर माइनस ट्वेल्व। क्या आप एरिया रख सकते हो? Yes sir, six into ten to की power minus three divide by distance कितनी है? Distance between the plate three into ten to की पावर माइनस थ्री है। बात क्लियर है? सारी एसआई यूनिट के अंदर रखे हैं। टेन टू की पावर माइनस थ्री से टेन टू की power minus three cancel out, three two जा कितना हो गया मेरे बच्चे? सिक्स, और एट पॉइंट एट फाइव का टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा? Seventeen point eight point eight five का टू से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, ये आ जाएगा मेरे बच्चे eight point eight five multiply by two, two five जा टेन, दो अट्ठे सोलह एक सत्रह, सोलह एक सत्रह, यानी कि seventeen point seven zero multiply by कितना आ जाएगा मेरे बच्चे? टेन टू की पावर माइनस ट्वेल्व, और this is nearly equal to eighteen picofarad के बराबर आ गया है। बात क्लियर है मेरे बच्चे? अब, अब आपको क्या निकालना है? चार्ज निकालना है। क्या आप चार्ज निकाल सकते हैं? Very easy sir. सर आपको क्यू में निकालना है। क्यू बराबर क्या होता है मेरे बच्चे? सीवी। सी कितना है मेरे बच्चे? 17.7 इंटू टेन टू की पावर माइनस ट्वेल्व, या मैं इसको 18 लेकर चल लूं क्या भैया? 18 इंटू टेन टू की पावर माइनस ट्वेल्व, और वी का मान कितना है मेरे बच्चे? 100 है, तो ये कितना आ जाएगा? 18 इंटू टेन टू की पावर माइनस टेन कूलाम के बराबर।
या मैं और क्या लिख सकता हूं इसको 1.8 इंटू टेन टू की पावर माइनस नाइन कुलाम के बराबर लिख सकता हूं। This is the final answer. आपने नेट चार्ज निकाल दिया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, सभी लोग ध्यान से सुनेंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आपसे क्या कहा गया कि सर एक Parallel plate capacitor है जिसका कैपेसिटेंस का मान कितना है 1 माइक्रोफैरेड। सर ये है मेरे सामने Parallel plate capacitor और इसका मान कितना है भैया, epsilon naught A upon D जो दे रखा है वो आपको 1 माइक्रोफैरेड के बराबर दिया रखा है। बोलो बात क्लियर है। अब उसने कहा कि sir one of the two plate is given plus two microcoulomb and other is given plus four microcoulomb. आपको करना क्या है, आप फंस मत जाइएगा भैया। करना क्या है, मैंने कहा सर इस पर चार्ज है प्लस क्यू और इस पर चार्ज है माइनस क्यू, सबको पता है इक्वल एंड अपोजिट रहता है और इनका मैग्नीट्यूड कैसा रहता है मेरे बच्चे, सेम रहता है। उसने कहा मैंने एक चार्ज को कितना दे दिया कुलाम, प्लस टू माइक्रोकुलाम दे दिया और दूसरे वाले को कितना दे दिया मेरे बच्चे, प्लस फोर माइक्रोकुलाम दे दिया। अब आपको क्या बताना है कि find the potential of the difference between develop across the capacitor. Initially potential का मान कितना था? क्या आप मुझे अगर इनिशियली पोटेंशियल का मान निकालना है तो आप मुझे ये बताइए, अगर आपको सी पता है इनिशियली, यस सर, किसके बराबर है, 1 माइक्रोफैरेड के बराबर है। क्या आप क्यू निकाल सकते हैं तो क्या आपको पोटेंशियल का मान मिल जाएगा? बिल्कुल मिल जाएगा सर। तो आप इसका मान कैसे निकालेंगे, आप मुझे ये बताइए भैया। आप ये बताइए कि अगर ये मेरे सामने एक प्लेट है और ये दूसरी प्लेट है तो आपको पता है कि सर Parallel plate capacitor जो होते हैं उन पर चार्ज का मैग्नीट्यूड कैसा रहता है, सेम रहता है। बोलो बात क्लियर है। अगर एक पर क्यू होगा तो दूसरे पर कितना होगा, माइनस क्यू, उतने ही चार्ज होगा बट माइनस साइन के साथ होगा। तो मैं इसको रखता हूं, यानी कि Q plus का 2 microcoulomb that is equal to किसके बराबर हो गया सर, माइनस Q plus का कितना हो गया मेरे बच्चे, 4 माइक्रोकुलाम के बराबर हो गया है। तो यहां से Q और Q कितना हो जाएगा सर, 2Q के बराबर, 4 माइनस का 2 कितना हो गया, 2 माइक्रोकुलाम, यानी कि 2 से 2 कैंसिल आउट, Q का मान कितना आ गया मेरे बच्चे, 1 माइक्रोकुलाम के बराबर आ गया। Game over. अब आप Q की वैल्यू को पुट कर दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। सर Q का मान कितना था, 1 माइक्रोकुलाम, माइक्रो को मतलब टेन टू की पावर माइनस सिक्स। अरे बात क्लियर है क्या मेरे बच्चे, माइक्रोफैरेड का मतलब टेन टू की power minus six multiply by V, ten to की power minus six minus six cancel out, V बराबर कितना आ गया मेरे बच्चे, 1 वोल्ट के बराबर हो गया। This is the final answer. Clear. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है, सभी लोग ध्यान से सुनेंगे। किसी भी Parallel plate capacitor पर हम किस तरीके से चार्ज निकालते हैं और किस तरीके से पोटेंशियल निकालते हैं, आप ये सीख रहे हैं। अब आपसे कहा गया कि sir potential difference across the parallel plate capacitor, बहुत बढ़िया सर। पोटेंशियल डिफरेंस कितना दे रखा है मेरे बच्चे? 200 वोल्ट के बराबर दे रखा है। एरिया कितना दे रखा है? क्या मैं इसको 100 इंटू टेन टू की पावर माइनस फोर लिख सकता हूं? तो आपका आंसर होगा yes sir. Distance between the plate एक एम एम, मतलब डी का मान आपको यहां पर दे रखा है मेरे बच्चे one M M, one into ten to की power minus three. Medium is filled between the air, air से फिल्ड है, ठीक है भैया। Calculate the charge taken by the capacitor, charge का मान निकालना है। अगर मेरे सामने एक डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान कितना है मेरे बच्चे फाइव बाई टू, इसके अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया जाता है। अब आपके सामने पहले कंडीशन ये थी, दूसरी कंडीशन ये आ गई कि सर हमारे सामने यहां पर जो जब आपने डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान 2.5 इसके अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया तो हमारे सामने पहली कंडीशन ये थी, दूसरी कंडीशन ये थी। तो इसका मतलब ये है कि charge neither be created nor be destroy, it can be converted. क्या हो सकता है मेरे बच्चे? कन्वर्ट हो सकता है। तो इसके करस्पॉन्डिंग जो न्यू पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो आप निकाल सकते हैं मेरे बच्चे। अरे बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है? अगर यानी कि Q का मान जो पहले था, मान लो Q1 था और बाद में कितना था मेरे बच्चे Q2। Q बराबर क्या होता है मेरे बच्चे? C इंटू we के बराबर होता है। जब मैंने डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट को इंट्रोड्यूस कर दिया तो कैपेसिटेंस कितना हो जाता है? आपका आंसर होगा KC के बराबर हो जाएगा, यानी कि KC रख दीजिएगा। पोटेंशियल, नया पोटेंशियल हमें यहां से निकालना है। बहुत बढ़िया सर, K से K कैंसिल आउट हो जाएगा, सॉरी यहां पर आपके सामने क्या हो जाएगा मेरे बच्चे, C से C कैंसिल आउट हो जाएगा। तो V का मान कितना था मेरे बच्चे? V का मान दे रखा था आपको 200 और K का मान कितना है मेरे बच्चे 5/2, 5/2 लिख सकते हैं, मल्टीप्लाई बाय कितना आ गया V न्यू के बराबर। 5 2 जा, ये कितना हो जाएगा 4 जा 20, 40 आ गया है। 40 का 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा 80, यानी कि नया जो पोटेंशियल आ गया वो कितना आ गया मेरे बच्चे 80 वोल्ट के बराबर आ गया है। अगर आपके सामने नया पोटेंशियल निकलकर आ गया है तो क्या आप उस पर चार्ज का मान नहीं निकाल सकते हो? बिल्कुल निकाल सकते हो। कैसे निकालोगे मेरे बच्चे, आप मुझे ये बताइए भाई, चार्ज तो पहले भी वही था और बाद में भी वही है। चार्ज का मान अगर मैं निकालता, आप मुझे खुद बताइए, क्या मैं इनिशियली चार्ज को निकाल के देखता हूं? चलिए निकालते। C का मान कितना था मेरे बच्चे, यहां से C बराबर epsilon naught A upon D। चलिए निकालते हैं। अब यहां से मैं चार्ज का मान निकाल रहा हूं पहली वाली कंडीशन के लिए, वही मान हमारे सामने दूसरी वाली कंडीशन पर भी आएगा, आप निकाल कर भी देख सकते हैं। तो Q बराबर क्या होता है मेरे बच्चे, C इंटू we के बराबर। C का मान कितना है epsilon naught A upon D और मल्टीप्लाई बाय में कितना आ जाएगा V।
अब वैल्यू को पुट करिए। एप्सिलॉन नॉट का मान कितना है? 8.85 मल्टीप्लाई बाय टेन टू की पावर माइनस ट्वेल्व। एरिया कितना आ जाएगा सर? टेन टू की पावर माइनस टू। भैया ये टेन टू की पावर माइनस टू रह जाएगा। अरे बात क्लियर है भैया। डी का मान कितना है? टेन टू की पावर माइनस थ्री रख दीजिएगा। वोल्टेज कितना है मेरे बच्चे? 200 है। बहुत बढ़िया सर। अब आप क्या करेंगे, ये हो जाएगा मेरे भैया 14, बात क्लियर है क्या? और ये बचेगा नीचे माइनस थ्री, यानी कि कितना बच जाएगा? टेन टू की पावर माइनस इलेवन। अगर टेन टू की पावर माइनस इलेवन बचा, eight point eight five multiply by two hundred into कितना आ जाएगा? टेन टू की पावर माइनस इलेवन। बात क्लियर है मेरे बच्चे? अगर मैं दो जीरो को हटाता हूं तो ये कितना आ जाएगा? टेन टू की पावर माइनस नाइन के बराबर आ जाएगा। ठीक है भैया। और 8.85 का 2 से मल्टीप्लाई करते तो कितना आता था? 17.70, अभी हमने देखा था सर। तो ये कितना आ गया मेरे बच्चे? 17.70 इंटू टेन टू की पावर माइनस नाइन। एक पॉइंट को इधर खिसका दीजिएगा, आंसर कितना आ जाएगा? 1.77 इंटू टेन टू की पावर माइनस एट कूलाम के बराबर आ गया है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी लोग ध्यान से सुनेंगे। इस क्वेश्चन को बिल्कुल सेम डील करना है जैसे आपने प्रीवियस क्वेश्चन को डील करा था। अगर आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं और अपने आप भी ट्राई कर सकते हैं। चलिए सुनिए क्या कहा गया। एक पेपर है सर, दो कॉपर प्लेट हैं। सर कॉपर प्लेट आप कैसी भी बना सकते हैं, पैरेलल बनाइए, इनके साइज पर डिपेंड नहीं करती है। क्लियर है? अगर मैंने कहा कि सर मेरे सामने एरिया कितना है, एरिया ऑफ ईच प्लेट कितना दे रखा है, 100 सेंटीमीटर स्क्वायर के बराबर दे रखा है। थिकनेस कितनी दे रखी है, 0.05 सेंटीमीटर के बराबर दे रखी है। डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान कितना दे रखा है मेरे बच्चे, फाइव बाई टू यानी कि 2.5 के बराबर। क्लियर है? If the paper is can be bear the electric field, E का मान कितना है मेरे बच्चे, फाइव इंटू टेन टू की पावर फाइव वोल्ट पर सेंटीमीटर दे रखा है। आपको क्या निकालना है, calculate the maximum voltage up to which capacitor can be charge. हम वोल्टेज का मान किस तरीके से निकालेंगे, वेरी इजी सर। आइए, जब जब आपको इलेक्ट्रिक फील्ड दे दी जाए कैपेसिटर के अंदर तो आपको हमेशा याद रखना है सर ई बराबर क्या होता है, डीवी बाय डीआर के बराबर होता है। सर ई का मान कितना दे रखा है मेरे बच्चे, वोल्ट पर सेंटीमीटर। अगर मैं सेंटीमीटर को यहां पर मीटर में अगर मैं कन्वर्ट करता हूं मेरे बच्चे, तो क्या मैं इसको टेन टू की पावर माइनस टू मीटर के बराबर लिख सकता हूं? अरे बात समझ में आ रही नहीं आ रही है? और माइनस टू ऊपर जाएगा तो ये प्लस का हो जाएगा, तो फाइव इंटू टेन टू की पावर कितना हो जाएगा, सेवन वोल्ट पर मीटर के बराबर हो गया है। आपको पोटेंशियल निकालना था, पोटेंशियल निकाल दीजिए भैया। पोटेंशियल का मान कैसे निकालोगे सर, V बराबर कितना हो जाएगा, E इंटू डी के बराबर हो जाएगा। D क्या है यहां पर, डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट है। चलिए आइए, E का मान कितना है मेरे बच्चे, फाइव इंटू टेन टू की पावर सेवन है।
डिस्टेंस कितनी दे रखी है sir? Distance between the plate is 0.05 centimetre के बराबर दे रखी है। अरे बात क्लियर है क्या मेरे बच्चे? भैया पूरी डायलेक्ट्रिक स्लैब जो इसके अंदर इंट्रोड्यूस करा गया है, वो पेपर जो इसके अंदर इंट्रोड्यूस करा गया है कंप्लीटली इंसर्ट करा गया है। अब आपको कहा गया कि सर डिस्टेंस का मान कितना है मेरे सामने, वही है 0.005 सेंटीमीटर को लिखूंगा मेरे बच्चे टेन टू की पावर माइनस टू मीटर के बराबर लिख दूंगा। तो कितना आ जाएगा मेरे बच्चे, पॉइंट हटाएंगे, नीचे तीन जीरो लगा देंगे, तीन जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो कितना बच जाएगा फाइव इंटू टेन टू की power four multiply by five into ten to की पावर माइनस टू। अब कितना बचेगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई बाय कितना हो जाएगा दो जीरो, यानी कि कितना आ जाएगा मेरे बच्चे पच्चीस सौ volt. This is the final potential. अब आप क्या कर सकते हैं, चार्ज निकाल सकते हैं। अगर आपको पोटेंशियल मिल गया, आपको कैपेसिटेंस पता है, तो आप चार्ज निकाल सकते हैं। वेरी इजी सर। कैसे निकालोगे मेरे बच्चे चार्ज का मान, सुनिएगा जरा ध्यान से, कैसे निकालोगे। Q बराबर क्या होता है मेरे बच्चे, CV। और C का मान कैसे निकालोगे मेरे बच्चे, आपको C का मान दिया हुआ है K epsilon naught into A upon D के बराबर, क्योंकि डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट है। और V बराबर क्या होता है मेरे बच्चे, ED के बराबर। D से D कैंसिल आउट हो गया। चलिए रखते हैं। K का मान कितना है मेरे बच्चे, फाइव बाई टू। K का मान है five by two. A epsilon naught का मान है eight point eight five multiply by ten to की पावर माइनस ट्वेल्व। एरिया कितना दे रखा है मेरे बच्चे, एरिया का मान दे रखा है टेन टू की पावर माइनस टू के बराबर, हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर है। बहुत बढ़िया सर। क्या आप इलेक्ट्रिक फील्ड का मान निकाल सकते हैं? यस सर, इलेक्ट्रिक फील्ड दे रखी है फाइव इंटू टेन टू की पावर सेवन दे रखी है। बहुत बढ़िया सर। अब आइए कैसे डील करोगे इसको, टेन टू की पावर फोर्टीन बन जाएगा, ये प्लस का सेवन है, तो यानी कि कितना आ जाएगा मेरे भैया, है ना, आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे फाइव फाइव जा twenty five upon two multiply by eight point eight five multiply by कितना कर दोगे, टेन टू की पावर माइनस सेवन के बराबर कर दोगे। फोर्टीन माइनस का है और प्लस का सेवन है, तो यानी कि कितना आ जाएगा मेरे बच्चे ट्वेल्व पॉइंट फाइव। ये कर दीजिएगा भैया twelve point five multiply by eight point eight five multiply by ten to की पावर माइनस सेवन। जब आप इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका चार्ज कितना आ जाएगा मेरे बच्चे, आप इसका मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं, इसको नाइन कंसीडर कर सकते हो। जब आप इसको नाइन कंसीडर करोगे तो कितना आ जाएगा मेरे बच्चे, ट्वेल्व पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई कर दो नाइन से, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, नौ दूनी अट्ठारह और चार बाईस, नौ एकम नौ और दो ग्यारह, एक पॉइंट के बाद हो गया, यानी कि ये कितना आ गया मेरे बच्चे एक सौ बारह दशमलव पांच Multiply by ten to की पावर माइनस सेवन। पॉइंट को इधर शिफ्ट कर दीजिएगा, कितना आ जाएगा 1.12 इंटू टेन टू की पावर माइनस फाइव कूलाम के बराबर आ गया है। समझ में आ रही है? थोड़ा सा कॉमन सेंस भी लगाना है कि आपको बहुत ज्यादा कैलकुलेशन करने की आवश्यकता ना पड़े अगर ऑप्शन ऑप्शनल हो तो। अब आइए इस क्वेश्चन को बिल्कुल सेम डील करेंगे इसी प्रकार। आपसे क्या कहा गया कि सर एक कैपेसिटेंस है Parallel plate capacitor, बहुत बढ़िया सर। Parallel plate capacitor का मान कितना दे रखा है 50 पिको फैरेड फैरेड। आपके सामने डिस्टेंस कितनी दे रखी है मेरे बच्चे 4 इंटू टेन टू की पावर माइनस थ्री मीटर के बराबर। Charge to a potential this is given 200 volt. अब आपसे क्या कहा गया कि सर हमारे सामने जो थिकनेस है, जो डायलेक्ट्रिक स्लैब है, उसका मान कितना है के। पर जो डायलेक्ट्रिक स्लैब इंट्रोड्यूस करा गया, इस बार जो इंट्रोड्यूस करा गया मेरे बच्चे, अगर ये पूरी डिस्टेंस अगर d है तो ये कितनी डिस्टेंस पर 2, 2 मतलब 4 है, तो ये कितना है मेरे बच्चे 2 एम एम के बराबर है। अरे बात समझ में आ रही है नहीं आ रही मेरे बच्चे? अब आप मुझे ये बताइए जो डायलेक्ट्रिक स्लैब इसके अंदर इंट्रोड्यूस मैंने करा है वो उसकी थिकनेस कितनी है? आपका आंसर होगा 2। अगर 2 है तो क्या मैं इसको डी बाई टू लिख सकता हूं क्या? यस सर। तो नया कैपेसिटेंस कितना होगा? आपका आंसर होगा epsilon naught A upon D minus T plus का टी अपॉन के। अब सुनेंगे जरा ध्यान से, कैसे करोगे मेरे बच्चे? Q बराबर सीवी, डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट, जो चार्ज पहले था वही हमारे सामने क्या रहेगा, बाद में भी रहेगा। सर Q का मान पहले कितना था? C इंटू we के बराबर। फिर कितना लिखोगे? C, C कितना लिखोगे? एप्सिलॉन नॉट, इसका लिख देते हैं जब हमारे सामने एयर था, epsilon naught A upon D. Epsilon naught A upon क्या होता है मेरे बच्चे? D माइनस टी प्लस का टी अपॉन के, और मल्टीप्लाई बाय में कितना लिख दूंगा? V new potential. आप न्यू पोटेंशियल निकाल सकते हैं। चार्ज तो मैं ऐसे भी निकाल सकता हूं मेरे भाई, चार्ज निकाल दीजिएगा, चार्ज तो वैसे ही निकाल देंगे। Q बराबर क्या होता है CV, और C का मान कितना है 50 इंटू टेन टू के power minus twelve, multiply by two hundred कर देंगे, फाइव टू जा कितना हो जाएगा 10, ये हो जाएगा 1 2 3 0 और आ जाएंगी, यानी कि टेन टू की पावर कितना आ जाएगा माइनस एट कुलाम आ जाएगा। बात चार्ज की नहीं थी, बात यहां पर पोटेंशियल का मान किस तरीके से निकाला जाएगा हमें यह सीखना है। अगर आप पोटेंशियल का मान निकालना चाहते हैं तो थिकनेस किसके बराबर है मेरे बच्चे? आपका आंसर होगा सर डी बाई टू के बराबर है। थिकनेस किसके बराबर है? आपका आंसर होगा सर डी बाई टू के बराबर, यानी कि टू के के बराबर। बात क्लियर है क्या मेरे बच्चे? इसमें मैंने कोई भी रॉकेट साइंस नहीं लगाई भैया, टी बराबर लग दिया डायरेक्ट टी बाई टू के बराबर। अगर मैं इसको सॉल्व करता हूं, आइए सॉल्व करते हैं। Epsilon naught into A upon में डी मल्टीप्लाई बाय वी, और ये कितना आ जाएगा मेरे बच्चे एप्सिलॉन नॉट ए, और एप्स के का मान आपको दिया गया है, के का मान कितना है 4, और 4 टू जा कितना हो गया मेरे बच्चे 8। मैं भैया स्टेप एलिमिनेशन कर रहा हूं है ना, क्योंकि स्पेस थोड़ा सा कम है तो आपको क्लियर हो गया होगा।
K का मान मैंने 4 रखा तो कितना हो गया, 4 टू जा 8। अब यहां से कितना आ गया मेरे भैया, यहां से आ गया डी बाई टू और प्लस का कितना आ जाएगा मेरे बच्चे, डी बाई एट, और मल्टीप्लाई बाई में कितना लिखूंगा, वी नया पोटेंशियल कितना आया है। क्यू का मान आप सीख ही चुके हैं सर। आइए इधर सॉल्व करते हैं। क्या कहा गया sir, epsilon naught into A upon में D multiply by V, epsilon naught A upon में। अब मैं एलसीएम कितना ले लूं मेरे बच्चे, यहां पर 8 एलसीएम ले लेता हूं, तो कितना आ जाएगा मेरे बच्चे, टू फोर जा एट, यानी कि 5 आ जाएगा, five D by eight multiply by V new potential. अब कुछ नहीं करना है, epsilon naught A upon D multiply by V, V का मान कितना था मेरे बच्चे, पहले पहले वी का मान दे रखा था आपको 200 वोल्ट के बराबर, बिल्कुल भूलना नहीं है मेरे बच्चे, 200 प्रैक्टिस करनी है भाई। 5 एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन डी और ये हो जाएगा मेरे बच्चे एट बाई फाइव के बराबर, multiply by V new potential. ये कैंसल आउट, ये कैंसल आउट मेरे बच्चे, और ये कैंसल आउट। 8 से काटिएगा कितना आ जाएगा, आठ दूनी सोलह, बात क्लियर है बच्चे, 4 और 8 पंजे कितना हो जाएगा 40, और फाइव, ट्वेंटी फाइव का 5 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा 125 volt. This is the final answer. यानी कि इतना पोटेंशियल डेवलप होगा जब आप एक हाफ डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट को क्या करोगे, इसके अंदर इंट्रोड्यूस करोगे। अब, अब मैं आगे बात करता हूं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 9 आपसे बिल्कुल आपको डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान ही इसमें निकालना है। आइए कैसे निकालेंगे सर, आपसे क्या कहा गया, voltage rating parallel plate capacitor. भाई मैं पैरेलल प्लेट कैपेसिटर ही लेकर आया हूं इस पूरे पूरी वीडियो के अंदर। अगली जो वीडियो रहेगी वो पोटेंशियल इसकी एनर्जी की रहेगी, energy stored in capacitor. Sir C का, वी का मान कितना दे रखा है मेरे बच्चे, 500 वोल्ट रखते हुए चलिए। Dielectric constant with can withstand a maximum electric field, मतलब विदाउट ब्रेकडाउन जो हमारे सामने इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू है वो कितनी है मेरे बच्चे, टेन टू की पावर सिक्स वोल्ट पर मीटर। एरिया कितना दे रखा है, टेन टू की पावर माइनस फोर। बहुत बढ़िया sir. What is the dielectric constant, K का मान निकालना है, वेरी इजी सर। और सी का मान कितना दे रखा है, 15 पिकोफैराड के बराबर दे रखा है। रख दीजिए मेरे भाई, कैसे निकालोगे, सी बराबर क्या होता है मेरे बच्चे, K epsilon naught A upon D के बराबर। सी का मान कितना है 15, पिकोफैराड का मतलब टेन टू की पावर माइनस ट्वेल्व। के का मान कितना है हमें निकालना है, एप्सिलॉन नॉट कितना है 8.85 मल्टीप्लाई बाय टेन टू के पावर माइनस ट्वेल्व। एरिया कितना दे रखा है मेरे बच्चे, एरिया हमें दे रखा है टेन टू की पावर माइनस फोर। अब आपको यहां पर डी किस तरीके से निकालोगे, ये, ये सवाल है मेरे भाई। आप मुझे ये बताइए क्या वी और डी के बीच में एक रिलेशन होता है? यस सर, वी बराबर क्या होता है मेरे बच्चे, E इंटू डी के बराबर होता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए।
है ना, E बराबर dV बाई dr, तो V dr किसके बराबर है, डिस्टेंस के बराबर है। तो यहां से V का मान कितना है मेरे बच्चे, 500, E का मान कितना है टेन टू की power six multiply by D, D का मान कितना आ गया मेरे बच्चे, फाइव इंटू टेन टू की पावर माइनस फोर आ जाएगा। यहां से लिख दीजिए मेरे बच्चे, यहां से फाइव का मान रखता हूं, डी का मान रखूंगा फाइव इंटू टेन टू की पावर माइनस फोर, ये कैंसिल, ये कैंसिल, ये कैंसिल और ये कैंसिल। आपको क्या निकालना था, के। आइए के किस तरीके से निकालेंगे, फिफ्टीन फाइव जा कितना हो गया सेवेंटी फाइव, अपॉन में कितना हो गया eight point eight five, multiply by K का मान यहां से आपका आंसर आ जाएगा। और ये कितना आ जाएगा, अप्रोक्सीमेटली एट के समथिंग जाएगा, नौ अट्ठे बहत्तर यानी कि आठ से कम रहेगा, है ना, यानी कि आठ से बड़ा रहेगा, नौ से कम रहेगा, यानी कि एट पॉइंट फाइव के समथिंग आ जाएगा। आप इसको नाइन भी मान सकते हैं, नौ अट्ठे बहत्तर, तो बचा तीन, फिर आपका इतने के अप्रोक्स आंसर आ जाएगा। बात क्लियर है मेरे बच्चे? चलिए आइए अगला क्वेश्चन डील करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने। क्वेश्चन नंबर टेन आपसे क्या कह रहा है, चलिए सुनिए जरा ध्यान से। क्वेश्चन नंबर टेन, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको मैं अभी करा चुका हूं और ये आपको एज अ मैं प्रैक्टिस क्वेश्चन के रूप में भी दे सकता हूं, है ना। आप प्रैक्टिस क्वेश्चन के रूप में करिएगा, इस क्वेश्चन को आपको क्लियर हो जाना चाहिए। कैसे करोगे मेरे भैया, चलो मैं इस क्वेश्चन को आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन के रूप में देता हूं और जितने भी लोग यहां पर मौजूद हैं वो एक बार जरूर अपना कमेंट सेक्शन में आंसर बताएंगे कि सर मेरा आंसर आ गया है। ठीक है, चलिए आइए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन डील करते हैं। वेरी इजी क्वेश्चन है, वैसे तो कुछ भी नहीं है। अब आइए, अब आपसे क्या कहा गया कि सर हमारे सामने एक Parallel प्लेट कैपेसिटर है, उसके अंदर उसका पोटेंशियल कितना दे रखा है, वन थाउजेंड वोल्ट के बराबर दे रखा है। जब मैंने उसके अंदर डायइलेक्ट्रिक स्लैब को इंट्रोड्यूस कर दिया तो आपको क्या-क्या निकालना है कि sir calculate the potential and capacitance after placing the dielectric. Potential कैसे निकालोगे, वेरी इजी सर, पोटेंशियल निकालने का वही सही तरीका सर, Q को कांस्टेंट रखिए, Q1 किसके बराबर है मेरे बच्चे, Q2 के बराबर है, C इंटू V। फिर नया पोटेंशियल कितना हो जाएगा, नया capacitance KC multiply by V new के बराबर। सर C से C कैंसिल आउट हो गया, V का मान कितना है मेरे बच्चे, वन थाउजेंड वोल्ट, बहुत बढ़िया सर वन थाउजेंड है। सर K का मान हमें दे रखा है क्या यहां पर, डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट भैया फाइव दे रखा है, डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान five multiply by V new, V new, new potential कितना आ जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा फाइव टू जा टेन, यानी कि टू हंड्रेड वोल्ट के बराबर आ गया। This is the final answer. अब आप कैपेसिटेंस पोटेंशियल तो निकल गया, आप कैपेसिटेंस भी निकाल सकते हैं। कैपेसिटेंस कैसे निकालेंगे मेरे बच्चे, आइए सर C बराबर कैसे लिखेंगे मेरे बच्चे, K इंटू सी के बराबर। सर K कितना था मेरे बच्चे फाइव, और C नया कितना था मेरे सामने, इनिशियल, इनिशियल था सिक्सटीन माइक्रोफेरेड के बराबर, और सोलह पंजे कितना हो गया मेरे बच्चे अस्सी, यानी कि अस्सी माइक्रोफेरेड के बराबर हो गया। This is the final answer, यानी कि न्यू जो कैपेसिटेंस निकल कर आया आफ्टर इंट्रोड्यूसिंग द क्या डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कितना आ गया, अस्सी माइक्रोफेरेड के बराबर आ गया है। आइए अगला क्वेश्चन बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है मेरे बच्चे, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। डायलेक्ट्रिक की पोजीशन पर डिपेंड नहीं करता है, आप कैसे भी प्लेस करिए, उधर प्लेस करिए, इधर प्लेस करिए, डायलेक्ट्रिक की थिकनेस पर डिपेंड करता है। अब यहां पर हम मुझे क्या निकालना है, नया कैपेसिटेंस निकालना है। वेरी इजी सर, आपको पता है सी बराबर क्या होता है, initially epsilon naught A upon D के बराबर। सर नया कैपेसिटेंस कैसे निकालते हैं, जब डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट को इंट्रोड्यूस करते हैं, एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन साथ साथ बोलते हुए चलेंगे डी माइनस टी प्लस का कितना होता है मेरे बच्चे, टी बाई के के बराबर होता है। तो सर मुझे ये बताना है what is the ratio of new capacitance to the original capacitance. तो बहुत बढ़िया सर, टी का मान किसके बराबर है, डी बाई टू के बराबर। के का मान आपको दे रखा है, के का मान कितना दे रखा है मेरे बच्चे, फोर दे रखा है। आइए कैसे सॉल्व करोगे sir, epsilon naught A upon D minus T कितना है मेरे बच्चे, डी बाई टू के बराबर। टी कितना है मेरे बच्चे, डी बाई टू, और के का मान कितना है मेरे बच्चे, फोर है, फोर टू जा एट, मैं इसको डायरेक्ट एट लिख दूं क्या, बात क्लियर है क्या मेरे बच्चे? अब आपके सामने कितना आ गया, सी न्यू कैपेसिटेंस, ये कितना आ गया मेरे बच्चे, एप्सिलॉन नॉट इंटू ए, ये कितना आ जाएगा डी बाई टू प्लस का कितना आ जाएगा डी बाई एट, ये आ जाएगा भैया सी न्यू। यानी कि नया पोटेंशियल जो आ गया, नया कैपेसिटेंस जो निकल कर आ गया, एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन, या मैं इसको एट एलसीएम लूंगा, टू फोर जा एट, यानी कि फाइव डी बाई एट, यानी कि ये कितना आ जाएगा सी न्यू किसके बराबर आ गया मेरे बच्चे, एट ऊपर चला जाएगा, फाइव नीचे चला जाएगा, epsilon naught A upon D, और यही तो मेरे बच्चे सी के बराबर था, ओरिजिनल कैपेसिटेंस के बराबर था, और आपको यही तो निकालना था। नया कैपेसिटेंस और ओरिजिनल कैपेसिटेंस का रेशियो कितना निकल कर आएगा, आपका आंसर हो जाएगा सर एट बाई फाइव के बराबर आ जाएगा। This is the final answer. आशा करता हूं बच्चे आपको समझ में आ रही होगी पूरी वीडियो। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थोड़ा तेज तो जरूर कराता हूं बच्चे, बट आप प्लेबैक स्पीड पर जाकर भी स्लो कर सकते हैं। आइए इस क्वेश्चन को कैसे डील करेंगे, बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है, आपसे क्या कहा गया सर, अगर नया कैपेसिटेंस निकालना है, if half of the space between them, मतलब डी का मान थिकनेस जो है मेरे बच्चे, अगेन आप वीडियो को पॉज करके अपने आप भी ट्राई कर सकते हैं, टी का मान कितना है डी बाई टू के बराबर, डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान थ्री है, अगर फोर होता तो हम डायरेक्ट लिख देते मेरे बच्चे eight by eight by five into C के बराबर, पर यहां पर के का मान थ्री दिया गया है, तो थ्री दिया गया तो निकाल लेते हैं sir, very easy sir. C new बराबर एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन क्या होता है मेरे बच्चे, साथ साथ बोलेंगे डी माइनस टी प्लस का टी अपॉन के के बराबर, epsilon naught A, A D कितना है मेरे बच्चे, टी कितना है डी बाई टू के बराबर, टी कितना है मेरे बच्चे डी बाई टू के बराबर, के का मान कितना है मेरे बच्चे थ्री है, के का मान डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान थ्री दे रखा है।
तो आइए थ्री टू जा कितना हो जाएगा मेरे बच्चे यहां से सिक्स। अब आइए बहुत ध्यान से सुनिएगा मेरे बच्चे, सी न्यू कैपेसिटेंस ये कितना आ जाएगा मेरे बच्चे, एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन ये आ जाएगा डी बाई टू प्लस का कितना हो जाएगा डी बाई सिक्स के बराबर। ये हो गया एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन ये हो जाएगा टू थ्री जा सिक्स, सिक्स एलसीएम लोगे मेरे बच्चे, थ्री प्लस फोर यानी कि कितना आ जाएगा फोर डी बाई सिक्स के बराबर ये आ जाएगा मेरे बच्चे। यानी कि नया कैपेसिटेंस कितना आ जाएगा सर, सी न्यू आ जाएगा, सिक्स को ऊपर ले जाइएगा into epsilon naught A upon D के बराबर। अब epsilon naught A upon D किसके बराबर है मेरे बच्चे, क्या आपको सी का मान दे रखा है इनिशियल कैपेसिटेंस? सर आपको सी का मान इनिशियल कैपेसिटेंस दिया हुआ है सर फोर माइक्रोफैरेड ये दिया हुआ है, ये हो गया भैया फोर माइक्रोफैरेड, फोर से फोर कैंसिल आउट हो जाएगा, आंसर कितना आ जाएगा मेरे बच्चे सिक्स माइक्रोफैरेड के बराबर। This is the final answer. बात समझ में आ रही है? आइए अगले क्वेश्चन की तरफ डील करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बार बार CBSE में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं मेरे बच्चे। आइए अगला क्वेश्चन आपसे करवाते हैं। क्या कहा गया है कि सर अगेन कहा गया है न्यू कैपेसिटेंस और ओरिजिनल कैपेसिटेंस का रेशियो निकालिए। पहले हमने क्या सीखा, चार्ज निकालना, फिर पोटेंशियल निकालना, फिर नया कैपेसिटेंस निकालना। अब हम निकाल रहे हैं जब पार्शियली इंट्रोड्यूस करा जाएगा तो हमारे सामने ओरिजिनल कैपेसिटेंस और न्यू कैपेसिटेंस और ओरिजिनल कैपेसिटेंस का रेशियो कितना होगा। आइए सर अगेन सेम कहानी पढ़ते हैं मेरे बच्चे। आइए क्या कहा गया, C बराबर क्या होता है epsilon naught A upon D minus का T प्लस का कितना हो गया मेरे बच्चे T बाई के के बराबर। बट इसमें थोड़ा सा ट्विस्ट है मेरे बच्चे इस क्वेश्चन में। का, क्या कहा गया कि सर जो हमारे सामने कैपेसिटेंस था न्यू वाला है ना, उसमें क्या करा गया, एक डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो आपके सामने मेटल है उसको इसके अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया। अब बताइए सर न्यू कैपेसिटेंस और ओरिजिनल कैपेसिटेंस का रेशियो क्या होगा? आपको पता है ओरिजिनल किसने लिखते हैं, epsilon naught A upon D के बराबर। अगर मैं यहां पर लिखता हूं half of the dielectric is filled with the metal plate D by two plus का डी बाई टू, के का मान कितना है सर, इनफाइनाइट है। ओए होए सर, अगर मेरे बच्चे वन अपॉन इनफाइनाइट किसके बराबर होता है, आपका आंसर होगा जीरो, यानी कि ये तो पूरा टर्म कितना हो जाएगा मेरे बच्चे, जीरो के बराबर हो जाएगा। अब ये कितना आ जाएगा, C new potential, C new potential, new potential, ये आ गया epsilon naught A upon D by two लिख देंगे, डी बाई टू ऊपर चला जाएगा। Epsilon naught A upon D को क्या लिख सकते हैं मेरे बच्चे, सी लिख सकते हैं, यानी कि C new that is equal to two C के बराबर, या सी को नीचे ले आइएगा, ओरिजिनल कितना आ जाएगा, इनका रेशियो टू बाई वन के बराबर आ गया।
आगे बढ़े, ये क्वेश्चन आपका CBSE का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। अगला question very easy question, similar question है मेरे भैया, इसी प्रकार डील करना है। आइए कैसे करते हैं, आप पहले वीडियो को पॉज करके अपने आप भी कर सकते हैं ट्राई। चलिए सुनिए कैसे करोगे मेरे बच्चे। आइए सर, क्या कहा गया कि सर नया कैपेसिटेंस और ओरिजिनल कैपेसिटेंस का रेशियो निकालना एक तरीके से, सी डैश सी न्यू या सी डैश कैसे निकालते थे, epsilon naught A upon D minus T plus का कितना करेंगे मेरे बच्चे, टी बाई के के बराबर कर देंगे। सर थिकनेस कितनी है मेरे बच्चे, डाइलेक्ट्रिक स्लैब की थिकनेस है सर थ्री डी बाई फोर। देख लो मेरे बच्चे यहां पर क्वेश्चन को रीड करते हुए देखिएगा, डाइलेक्ट्रिक स्लैब की थिकनेस कितनी है, थ्री डी बाई फोर। ये कर दिया सर थ्री डी बाई फोर, और के का मान कितना है मेरे बच्चे, के का मान डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान आपको गिवन है सर, गिवन नहीं है, के के टर्म में ही आंसर निकालना है सर, के लिख दीजिएगा। बहुत बढ़िया सर, ये किसके बराबर हो गया sir, epsilon naught A upon D minus three D by four, ये कितना आ जाएगा मेरे बच्चे, डी बाई फोर के बराबर, प्लस का कितना आ गया थ्री डी बाई फोर के के बराबर। अब क्या करेंगे मेरे बच्चे, सी न्यू, मैंने एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन, मैंने नीचे एलसीएम ले लिया मेरे बच्चे फोर के, तो यहां कितना बचा के, डी मैंने बाहर कॉमन ले लिया भाई, डी प्लस का, ये अंदर क्या बचेगा मेरे बच्चे, थ्री के बराबर बचेगा। बोलो बात क्लियर है। फोर के को ऊपर लिख दीजिएगा, ये आ जाएगा फोर के अपॉन के प्लस थ्री इंटू कितना आ जाएगा epsilon naught A upon D के बराबर। और यही तो मेरे सामने मेरे, मेरे बच्चे epsilon naught A upon D किसके बराबर था, ओरिजिनल कैपेसिटेंस, और ओरिजिनल कैपेसिटेंस का मान कितना दे रखा है, सी नॉट के बराबर दे रखा है। आप इसको सी की जगह क्या लिख सकते हो मेरे बच्चे, सी नॉट के बराबर। ये क्वेश्चन भी आपका CBSE में पूछा गया है। समझ आया? आगे बढ़ते हैं, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16। अब मैं क्या कर रहा हूं, अभी तक आपने एक ही डायलेक्ट्रिक स्लैब को इंट्रोड्यूस करा था, इस वीडियो के अंदर हम मैक्सिमम दो डायलेक्ट्रिक स्लैब को इंट्रोड्यूस करेंगे, बाकी की कहानी हम आपके कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर में कराएंगे। अब सुनेंगे जरा ध्यान से, अगर आपके सामने यहां पर स्लैब को कुछ इस तरीके से इंट्रोड्यूस करा जाता है डायलेक्ट्रिक स्लैब को, सर यहां पर हमारे सामने डिस्टेंस तो दोनों की कितनी है मेरे बच्चे, डी डी है, पर एरिया कितना हो गया है A by two, A by two. यानी कि जब आपके सामने ऐसा आएगा तो क्या आप इसको ऐसे करके बना सकते हो मेरे बच्चे, ये के वन है और ये के टू है, दोनों आपके पी ही पोटेंशियल पर जुड़े हुए हैं, ये आपका ये। तो आप मुझे ये बताइए, ये हमारे सामने एक कैपेसिटेंस है और ये कैपेसिटेंस है, दोनों कैसे हैं मेरे बच्चे, एक ही पोटेंशियल पर ड्रॉप्ड हैं। बात क्लियर है? अगर एक ही पोटेंशियल पर ड्रॉप है तो ये कौन सा कॉम्बिनेशन हो जाएगा मेरे बच्चे, ये हो जाएगा आपके सामने पैरेलल कॉम्बिनेशन।
पैरेलल कॉम्बिनेशन में सी सीरीज कैसे लिखते हैं, सी इक्विवेलेंट दोनों को कुछ नहीं करना है मेरे बच्चे, इसका कैपेसिटेंस C1 मान लीजिएगा, इसका कैपेसिटेंस C2, और दोनों को क्या कर देंगे मेरे बच्चे, जोड़ देंगे। इसका काम उल्टा है मेरे बच्चे। रेजिस्टेंस में जैसे आपने देखा होगा पैरेलल कॉम्बिनेशन में वन बाई आर करते हैं, पर रेजिस्टेंस का काम होता है चार्ज को अपोज करना, इसका काम है चार्ज को स्टोर करके रखना। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में हमारे सामने ये बनेगा। सर C1 का मान कैसे निकालेंगे मेरे बच्चे, आपका आंसर होगा K1 epsilon not. A कितना है मेरे बच्चे, ए बाई टू के बराबर। क्या इनके बीच की डिस्टेंस अभी भी डी है सर? बिल्कुल भैया डी है, डी लिख दीजिएगा। C2 कितना लिखेंगे, K2 epsilon naught A upon कितना आ जाएगा मेरे बच्चे, टू डी के बराबर हो जाएगा। यहां पर भी एरिया कितना है, ए बाई टू के बराबर है। अब यहां से कितना आ जाएगा, K1 plus का K2 upon में आ जाएगा मेरे बच्चे 2, और अब बाहर क्या ले लेंगे, epsilon naught A upon D के बराबर। यानी कि C equivalent कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा K equivalent into कितना आ जाएगा, epsilon naught A upon D के बराबर। आपको हमेशा याद रखना है मेरे बच्चे, जब आपके सामने हाफ डाइलेक्ट्रिक को एरिया को क्या करा जाएगा, K1 से इंट्रोड्यूस करा जाएगा, और हाफ एरिया को किससे करा जाएगा, K2 से, तो हमारे सामने इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस का मान या इक्विवेलेंट डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान कितना निकल कर आया है, आप यहां पर लिखेंगे मेरे बच्चे कितना आया है, आप याद करके चलेंगे कितना होता है, K1 plus का K2 upon कितना आता है, 2 के बराबर आता है। अब मैं डाइलेक्ट्रिक को ऐसे ना इंट्रोड्यूस करके कुछ इस तरीके से इंट्रोड्यूस कर रहा हूं, मतलब इस बार इनका एरिया कैसा है मेरे बच्चे, सेम है, एरिया तो सेम है, पर डिस्टेंस कितनी होगी मेरे बच्चे, हाफ हो चुकी है। जब डिस्टेंस हाफ हो जाएगी तो हमारे सामने नया कैपेसिटेंस कैसे निकाला जाएगा। बिल्कुल सर सुनिएगा जरा ध्यान से, मैं इसको मिटा रहा हूं मेरे बच्चे, ये आपको समझ में आ गया होगा। अब मैंने कहा कि सर अगर मेरे सामने यहां पर स्लैब को आप कुछ इस तरीके से इंट्रोड्यूस करेंगे तो इंडक्शन की वजह से चार्ज कैसा आएगा, एक पर प्लस दूसरे पर फिर माइनस, फिर प्लस कितना आ जाएगा, फिर माइनस, यानी कि अल्टरनेट है। अल्टरनेट कॉम्बिनेशन कौन सा बनता है मेरे बच्चे, आपका आंसर हो जाएगा सर ये बन जाएगा आपके सामने सीरीज कॉम्बिनेशन। सीरीज कॉम्बिनेशन में कैसे निकालोगे मेरे बच्चे सी इक्विवेलेंट, यानी कि सी नेट का मान कैसे निकालोगे, one upon C one plus का one upon C two. Sir distance कितनी है मेरे बच्चे, डी बाई टू के बराबर है। एरिया तो मेरे बच्चे वही है ना, इस बार एरिया वही है मेरे बच्चे, एरिया प्लेट का एरिया वही है। तो आइए सी वन कैसे लिखेंगे, K one epsilon naught into A upon में कितना लिख देंगे मेरे बच्चे, डी बाई टू। बात क्लियर है क्या? एरिया वही है इस बार मेरे बच्चे, एरिया वही है। अब आइए इस वाले पर, इस पर कैसे लिखोगे, K two epsilon naught A upon D, D किसके बराबर है, डी बाई टू के बराबर है।
तो यहां से वन अपॉन सी नेट किसके बराबर हो गया मेरे बच्चे, आप लिख लीजिएगा D upon epsilon naught A बाहर आ गया, या टू को भी बाहर कर दीजिएगा, वन अपॉन के वन प्लस का वन अपॉन के टू। क्या मैं इसको ऐसे करके लिख सकता हूं, यहां से D upon two epsilon naught A, ये आ जाएगा मेरे बच्चे के वन के टू और ये आ जाएगा के वन प्लस का के टू, ये आ जाएगा वन अपॉन सी नेट के बराबर है। यानी कि सी नेट किसके बराबर आ जाएगा, यहां से सी नेट में दोबारा लिखता हूं मेरे बच्चे, यहां से आ गया सी नेट बराबर, ये आ जाएगा टू के वन के टू, उल्टा करके लिखेंगे है ना, टू के वन के टू अपॉन में के वन प्लस का के टू इंटू में कितना आ जाएगा epsilon naught A upon D के बराबर। बात क्लियर है मेरे बच्चे, बात क्लियर है सर, बहुत बढ़िया। यानी कि इस केस में जो हमारे सामने इक्विवेलेंट डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट का जो मान निकल कर आया और वो कितना आया मेरे बच्चे, याद रखेंगे ऑलवेज टू के वन के टू अपॉन में कितना आ जाएगा मेरे बच्चे, के वन प्लस का के टू के बराबर आ गया है। यानी कि जब हमारे सामने एरिया को आधा करा तो, तो इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस, इक्विवेलेंट डायलेक्ट्रिक इतना आया, जब हमने डिस्टेंस को हाफ करा तो हमारे सामने कितना आया, टू के वन के टू बाय के वन प्लस का के टू आया है। आइए एक छोटा सा क्वेश्चन करते हैं, ये क्वेश्चन आपका CBSE में ही पूछा गया है। आइए सर आपको क्या करना है, उसने कहा कि sir in two arrangement one by one, एक बार अरेंजमेंट ऐसे करा, एरिया को आधा करा, और एक बार हमने डिस्टेंस को क्या करा मेरे बच्चे, आधा करा है। आपको क्या निकालना है मेरे बच्चे, C one by C two है ना, ये मेरे भैया सी वन है और ये कितना है मेरे बच्चे सी टू। चलिए आइए सी में कैसे लिखेंगे, K equivalent epsilon naught A upon D के बराबर है। सी टू कैसे लिखेंगे, K equivalent epsilon naught A upon D के बराबर। यानी कि सारा गेम जो है वो आपका के इक्विवेलेंट का ही रह जाता है। अब के इक्विवेलेंट कैसे निकालते हैं sir, C one upon C two. K equivalent इस केस में कैसा आता था, के इक्विवेलेंट पहले वाले केस में के वन प्लस का के टू अपॉन टू के बराबर। दूसरे वाले में के इक्विवेलेंट कैसे निकालोगे मेरे बच्चे, टू के वन के टू अपॉन में कितना था, के वन प्लस का के टू। बात क्लियर है क्या मेरे बच्चे? के वन प्लस का के टू को मैं ऊपर ले जा रहा हूं तो ये आ जाएगा के वन प्लस का के टू, के वन प्लस का के टू अपॉन में कितना आ जाएगा फोर के वन के टू। के वन के टू का मान रखना है, आंसर आ जाएगा। के वन टू है और के टू कितना है, थ्री है, तो ये आ जाएगा पांच गुणा पांच multiply by four into two into three, ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, फोर टू जा एट और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, यानी कि ट्वेंटी फाइव बाई ट्वेंटी फोर आ गया है। Game over.
चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 18, सभी लोग ध्यान से सुनेंगे। इसमें आपको कुछ नहीं है मेरे बच्चे, इस बार दो डायइलेक्ट्रिक स्लैब इंट्रोड्यूस करे गए हैं। मैंने आपको इस क्वेश्चन को इसलिए इंट्रोड्यूस करा है ताकि आपको चीजें और थोड़ी सी और क्लियर हो सके। आप मुझे ये बताइए, अगर मैं डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट को इंट्रोड्यूस करता था तो क्या होता था? प्लस की वजह से यहां पर क्या डेवलप होगा? माइनस का, और यहां पर इंडक्शन की वजह से क्या होगा? प्लस। फिर प्लस के बाद क्या आएगा मेरे बच्चे? माइनस। फिर माइनस के बाद क्या आएगा मेरे बच्चे? यहां पर प्लस। यानी कि इसके बाहर जो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन थी वो थी ई नॉट, जो भी थी एयर में। ई नॉट लेकर चलते हैं तो ई नॉट लिख लेते हैं। अब अंदर अगर मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है तो अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड इसके डायरेक्शन के अपोजिट है। अरे बात समझ में आ रही है क्या मेरे भाई? तो अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड का मान आएगा वो किसके बराबर आ जाएगा? ई नॉट अपॉन के वन के बराबर। आप मुझे खुद बताइए, यहां पर electric field, net electric field इधर की तरफ लग रही है ई नॉट के बराबर, और इधर वैल्यू कितनी है मेरे बच्चे, जो भी है इलेक्ट्रिक फील्ड की डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट की वजह से, यानी कि इस बॉडी पर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड का मान कितना है, आपका आंसर होगा ई नॉट माइनस का ई के के बराबर है। इस पर भी डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड कहां लगेगी, इधर लगेगी। ये ई के और ये भी क्या आ गया मेरे बच्चे, ई के टू आ गया है। बात क्लियर है? यानी कि अगर मैं डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट को इसके अंदर इंट्रोड्यूस करता हूं तो इलेक्ट्रिक फील्ड का मान, के का मान हमेशा एक से ज्यादा रहेगा, तो वैल्यू क्या कर जाएगी, डिक्रीज कर जाएगी। ये तो बात समझ में आती है। यानी कि जो भी पहले वैल्यू रही है होगी, वो जो भी पहले वैल्यू रही होगी, बहुत बढ़िया सर रही, बहुत बढ़िया, ये है देखो, देखते हुए चलेंगे। अब इलेक्ट्रिक फील्ड का मान इंक्रीज करेगा या डिक्रीज करेगा? सर इंक्रीज नहीं कर सकता, सर डिक्रीज करेगा, यानी कि ये ऑप्शन अभी तक हमारे साथ चल सकता है, यानी कि डिक्रीज करा कुछ इस तरीके से, फिर आगे, फिर एयर आ गया, फिर ई नॉट के बराबर हो गया, सर यहां पर ई नॉट हो गया, फिर हमारे सामने इलेक्ट्रिक फील्ड का मान क्या करेगा, डिक्रीज, पर वो ज्यादा तेजी से डिक्रीज करेगा ऐसा इसने कहा है। इन, इंक्रीज तो नहीं करेगा सर, इंक्रीज नहीं करेगा, डिक्रीज करेगा, और डिक्रीज पहले वाले के रेस्पेक्ट में थोड़ा ज्यादा कर रहा है, ऐसा क्यों सर? क्योंकि अगर मैं इस केस में इलेक्ट्रिक फील्ड का मान निकालूंगा, क्योंकि डायइलेक्ट्रिक इसकी स्ट्रेंथ ज्यादा है मेरे बच्चे, अगर डायइलेक्ट्रिक की स्ट्रेंथ ज्यादा है तो यानी कि के टू का मान ज्यादा बड़ा होगा, तो यहां पर ज्यादा ड्रॉप आपको देखने को मिलेगा। यानी कि अगर यहां पर मैं बात करूंगा तो यहां पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो सडनली बहुत तेजी से डिक्रीज करेगी इन कंपैरिजन टू के वन के रेस्पेक्ट में। यानी कि कौन सा ऑप्शन हो जाएगा मेरे बच्चे, सी ऑप्शन यहां पर सही होगा। चलिए आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं, 19, 19, 19, देखिए जरा ध्यान से, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है। आपसे क्या कहा गया, बहुत ध्यान से सुनिएगा। सर मेरे सामने एक Parallel plate capacitor है, बहुत बढ़िया, the separation between them is D, उसने कहा the distance between now is filled with one of the dielectric has a dielectric constant कितना दे रखा है, के वन का मान कितना दे रखा है मेरे बच्चे, थ्री, और ये डिस्टेंस कितनी दे रखी है, डी बाई थ्री के बराबर। अब दूसरी जो डिस्टेंस करी गई है वो कितने से फिल करी गई है, टू डी बाई थ्री से डिस्टेंस से फिल करी गई है। वेरी इजी। अब आपको क्या निकालना है मेरे बच्चे, के वन दे रखा है, के टू दे रखा है sir, very easy sir. K two कितना दे रखा है मेरे बच्चे, सिक्स के बराबर दे रखा है। आपको क्या निकालना है, कैपेसिटर ऑफ द कैपेसिटेंस निकालना है। वेरी इजी सर। क्या करोगे मेरे बच्चे, एक पर प्लस आएगा तो डायलेक्ट्रिक पर क्या आएगा, माइनस, फिर यहां पर कैसा आएगा मेरे बच्चे, प्लस, फिर यहां कैसा आएगा मेरे बच्चे, माइनस, यहां कैसा आएगा मेरे बच्चे, प्लस। बात क्लियर है क्या मेरे बच्चे? यानी कि अल्टरनेट साइन देखने को मिलेंगे। जब आपको अल्टरनेट साइन देखने को मिलते थे तो ये कॉम्बिनेशन कौन सा हो जाता था, आपका आंसर होगा सीरीज कॉम्बिनेशन होगा। सीरीज कॉम्बिनेशन में कैसे निकालेंगे मेरे बच्चे, आइए वन अपॉन सी नेट बराबर, आपको देखो इनिशियली दे रखा है एयर, एयर में जब था तो epsilon naught A upon D का मान कितना दे रखा है मेरे बच्चे, नाइन पिकोफैरेड के बराबर दे रखा है। बहुत बढ़िया सर, इसका यूज करेंगे लास्ट में। क्या कहा गया सर, सी का मान epsilon naught okay net capacitance निकालना है, one upon C one plus का one upon C two. Very easy sir. C one किसके बराबर है मेरे बच्चे, K one epsilon naught A upon D कितना है मेरे बच्चे, डी बाई थ्री के बराबर। बात क्लियर है, है ना? Epsilon naught K epsilon naught A upon D, D ऊपर जाएगा और डी डी बाई थ्री के बराबर है। सर टी सी टू कितना है मेरे बच्चे, लिखिएगा, सी टू है K epsilon naught A upon D कितना है मेरे बच्चे, टू डी बाई थ्री के बराबर है। वेरी इजी सर, निकाल दीजिए मेरे भाई, ओवर कर दीजिए, गेम ओवर बिल्कुल। यहां से कितना आ जाएगा, D upon epsilon naught A common ले लिया, अंदर क्या बचा मेरे बच्चे, one upon three K one. K one कितना है मेरे भाई, के वन, के वन आपको दे रखा है, के वन है थ्री के बराबर, थ्री के बराबर प्लस का टू बाय के टू, के टू कितना है मेरे बच्चे, के टू है सिक्स के बराबर, सिक्स के बराबर आ गया, टू से टू कैंसिल आ गया, तो यहां से कितना आ जाएगा मेरे बच्चे, D upon epsilon naught A C net, one upon nine plus का कितना हो जाएगा, तीन तीन नौ, प्लस का कितना हो जाएगा मेरे बच्चे, वन बाई सिक्स के बराबर हो जाएगा। बात क्लियर है क्या मेरे बच्चे? अब कुछ नहीं करना है, इसका एलसीएम ले लीजिए भैया, एलसीएम लोगे सी नेट बराबर कितना आ जाएगा, एप्सिलॉन नॉट, या अभी एक स्टेप और लेकर चलेंगे, D upon epsilon naught A, यहां पर एलसीएम ले लीजिएगा एटीन और ये आ जाएगा मेरे बच्चे नाइन टू जा और थ्री जा, ये आ जाएगा five by eighteen, five by eighteen आ जाएगा। तो यहां से कर दीजिएगा सी नेट बराबर eighteen epsilon naught A upon कितना आ जाएगा मेरे बच्चे, फाइव डी के बराबर आ गया है।
तो यहां से जब आप इसका मल्टीप्लाई करोगे 18 नाइन जा, epsilon naught A upon D किसके बराबर है, 9 के बराबर। कितना है मेरे बच्चे, 9 के बराबर। बात क्लियर है क्या? जब आप 9 रखेंगे यहां पर, 18 निम्मा 108 है ना, 18 नाइन जा, 18 नाइन जा हो जाएगा आपके सामने 162, 162 का 5 से डिवाइड कर दीजिएगा, आंसर आ जाएगा 162 डिवाइड बाय 5, ठीक है। 5 4 जा, 5 3 जा 15, 5 4 जा 20, यानी कि कुछ गड़बड़ हुई है मेरे भाई। C1 कितना है मेरे भाई, 9 पिकोफेरेड के बराबर है, और डिस्टेंस कितनी है मेरे सामने पहले है one of the dielectric constant K1 बराबर 3 है, थिकनेस डी बाई थ्री है, दूसरे में डी है, डी बाई थ्री है, capacitance K1 epsilon naught A upon D, D कितना है डी बाई थ्री के बराबर, ये कितना है भैया K2 epsilon naught A upon D, D कितना है मेरे भैया, ये हो जाएगा डी बाई थ्री, तो दूसरा कितना हो जाएगा टू डी बाई थ्री, बिल्कुल ठीक है भाई, यहां से एकदम सही चल रहा है। अब यहां पर अच्छा ये जो वैल्यू है मेरे भैया के टू कितना है मेरे बच्चे 6 है, और ये कितना है मेरे बच्चे 3 है, तो ये कितना आ जाएगा थ्री सिक्स जा एटीन आएगा मेरे बच्चे यहां पर, है ना, टू थ्री जा नाइन है ना, तो यहां पर गड़बड़ हुई है मेरे भाई, आइए जरा ध्यान से देखिएगा, है ना। यहां से क्या हुआ है, यहां से आया है टू बाई थ्री इंटू में कितना आ गया मेरे बच्चे two by three into six, two three जा सिक्स, यानी कि वन बाई नाइन आ जाएगा, ये भी nine, one by nine, one by nine, ये कितना आ जाएगा D upon epsilon naught A, यानी कि टू बाई नाइन के बराबर आ जाएगा, यानी कि सी नेट कितना आ जाएगा मेरे बच्चे nine epsilon naught A upon two D के बराबर। और ये किसके बराबर था मेरे बच्चे nine multiply by nine picofarad divide by two, eighty one upon two, यानी कि कितना आ जाएगा फोर्टी पॉइंट फाइव। गेम ओवर मेरे भाई। बात समझ में आ रही है मेरे भाई? इसलिए मैंने आंसर लिखा था ताकि थोड़ी बहुत अगर गलती हो तो आपको चीजें बिल्कुल समझ में आ जाए। चलिए आइए क्वेश्चन नंबर 20, बहुत बढ़िया क्वेश्चन। अगर मेरे सामने परमिटिविटी वेरी कराई जाएगी तो हमारे सामने किस तरीके से आपको क्या करना है, क्वेश्चन को डील करना है। आइए, बिल्कुल Parallel plate capacitor का ही क्वेश्चन है, कोई भी गलत नहीं करेगा मेरे भाई। क्या कहा गया, एक Parallel plate capacitor है सर, बहुत बढ़िया, जिसका प्लेट एरिया ए है, इसमें d बाई टू तक, कितने तक मेरे बच्चे, d बाई टू तक जो एप्सिलॉन है वो कुछ इस तरीके से वेरी कर रहा है, दूसरे वाले में एप्सिलॉन कुछ इस तरीके से वेरी कर रहा है। बात क्लियर है क्या मेरे बच्चे? तो ये कौन सा कॉम्बिनेशन होगा, सीरीज कॉम्बिनेशन। सीरीज कॉम्बिनेशन में कैसे लिखते थे मेरे बच्चे, कैपेसिटेंस निकालना है, है ना, कैपेसिटेंस निकालना है, बहुत बढ़िया सर। सी नेट बराबर कितना आ जाएगा, Epsilon into A, A upon D कितना है मेरे बच्चे, डी एक्स के बराबर है। बात क्लियर है? Epsilon naught A upon D के बराबर, वेरी इजी सर, है ना। अब आइए यहां पर कितना आ जाएगा, एप्सिलॉन डी एक्स, क्योंकि यहां पर वेरी कर रहा है ना तो मैं डी एक्स लेकर चलूंगा और बाद में इंटीग्रेट मारूंगा मेरे भाई। तो आप सी वन सी टू को अलग भी निकाल सकते हैं, ऐसा भी कर सकते हो मेरे भाई, है ना। सी वन सी टू को अलग भी निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है मेरे भाई, ठीक है। अगर आप सी वन सी टू को अलग निकालते हैं तो नेट कैपेसिटेंस रख दीजिएगा, हाँ ऐसी कर लीजिए, सी वन और सी टू को अलग निकालिए। सी वन अगर मैं निकालता हूं, फिर मैं सी टू निकालता हूं, फिर उन दोनों को one by C one plus one by C two करके जोड़ दूंगा। सी वन कितना है, epsilon into A upon D, D कितना है मेरे बच्चे, डी एक्स के बराबर है। और ये किसके बराबर है मेरे बच्चे, सी नेट, सी नेट निकालते हैं, वन अपॉन सी नेट किसके बराबर होगा, one upon C one plus का one upon C two. C one किसके बराबर है, epsilon one into A upon में कितना आ गया डी एक्स, प्लस ये कितना आ जाएगा epsilon two into A upon D x. बहुत बढ़िया sir, D x upon epsilon ये किसके बराबर है मेरे भैया, एप्सिलॉन वन, ये है मेरे सामने एप्सिलॉन नॉट प्लस का के एक्स इंटू में कितना है मेरे बच्चे, ए के बराबर है, प्लस डी एक्स अपॉन, अब दूसरे वाले में भी मेरे सामने क्या कर रही है, ये वेरी कर रहा है, है ना, तो dx के x के रेस्पेक्ट में वेरी कर रहा है, तभी मैंने यहां पर कंप्लीट वैल्यू ना लिखकर एक एक पार्शियल वैल्यू लेकर चली है। तो यहां से कितना आ जाएगा, एप्सिलॉन टू किसके बराबर हो जाएगा, एप्सिलॉन नॉट प्लस का डी के इंटू डी माइनस का एक्स, और इसमें कितना आ जाएगा मेरे बच्चे, ए के बराबर आ गया है। बात क्लियर है? अब आपने क्या करना है, कुछ नहीं करना है मेरे बच्चे, दोनों तरफ इंटीग्रेट मारिएगा, वन अपॉन सी नेट। आइए अब दोनों तरफ इंटीग्रेट अगर मैं करता हूं, दोनों को जोड़ दीजिएगा, है ना। अब ये अगर मैं C1 को इंटीग्रेट करता हूं, कहां से लेकर कहां तक, इसमें जो इंटीग्रेशन जाएगा जीरो से लेकर d बाई टू तक, इसमें जो इंटीग्रेशन जाएगा वो कहां से कहां तक जाएगा, d बाई टू से लेकर d तक। बात क्लियर है मेरे भाई? आइए, अच्छा क्वेश्चन है मेरे भाई, गलती नहीं करनी है बिल्कुल भी। बात क्लियर है क्या मेरे भाई? अब यहां से आप मुझे ये बताइए, ये अगर मैं इसका इंटीग्रेट करूंगा तो ये किसके बराबर आएगा, ए को बाहर लिख लीजिएगा, ये आ जाएगा वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, आपका आंसर होगा लॉग एक्स या एल एन एक्स के बराबर। अगर कोई कोफिशिएंट होता था, क्या होता था कोफिशिएंट, मान लो टू, तो वो क्या होता था, इसके डिवाइड में आता था। बात क्लियर है क्या मेरे भाई? अब आप मुझे ये बताइए, यहां पर जो कोफिशिएंट है वो है के, एक्स का कोफिशिएंट क्या है के, तो के क्या आ जाएगा मेरे भैया बाहर। बात क्लियर है भैया? तो यहां से कितना आ जाएगा एल एन, एल एन बहुत ध्यान से सुनिएगा, बिल्कुल भी गलती नहीं करनी है। ये आ जाएगा एप्सिलॉन नॉट प्लस का के एक्स के बराबर आ गया है। और ये एल एक्स कहां से लेकर कहां तक वेरी कर रहा है मेरे भैया, जीरो से लेकर डी बाई टू तक वेरी कर रहा है, प्लस का।
अगली कहानी देखते हैं, बिल्कुल सेम कहानी। वन अपॉन कितना आ गया मेरे बच्चे, के ए, और ये कितना आ जाएगा एल एन, ये आ जाएगा मेरे बच्चे, है ना, एक्स का कोफिशिएंट माइनस के के बराबर है, तो यहां पर ये माइनस साइन लेकर चलेंगे मेरे भाई, बात क्लियर है क्या भैया, है ना। एक्स का कोफिशिएंट जो आएगा, ए तो मैंने बाहर निकाल चुका हूं मेरे भाई, यहां पर एक्स का कोफिशिएंट क्या था, के, तो मैंने के से डिवाइड कर दिया। यहां पर एक्स का कोफिशिएंट क्या आएगा, माइनस के आएगा, थोड़ा सा इंटीग्रेशन की अगर थोड़ी सी वैल्यू आपको पता हो तो कितना आ जाएगा, एप्सिलॉन नॉट, प्लस का कितना आ जाएगा, के इंटू डी माइनस का एक्स, और ये कहां से लेकर कहां तक वेरी करेगा, डी बाई टू से लेकर डी तक वेरी करेगा। चलिए आइए करते हैं सर, है ना, हार नहीं माननी है मेरे बच्चे। यहां से कितना आ जाएगा, वन अपॉन के ए, है ना, नेट कैपेसिटेंस निकालना था, बहुत बढ़िया सर, है ना, वन अपॉन के, सही चल रहा है मामला एकदम अभी तक। ये हो जाएगा एल एन, ये हो जाएगा एप्सिलॉन नॉट प्लस का के डी बाई टू माइनस का कितना हो जाएगा, डी जीरो रखेंगे तो कितना आ जाएगा, एल एन एप्सिलॉन नॉट के बराबर, ये आ गया माइनस का। दूसरे वाले का कितना है, वन अपॉन के ए। सर यहां पर डी की वैल्यू पहले डी रखेंगे तो पहले में तो एल एन एप्सिलॉन नॉट आ जाएगा एज इट इज ऐसे ही, बहुत बढ़िया सर। फिर डी की वैल्यू डी बाई टू रखेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस साइन के साथ लगाकर रखेंगे, है ना, माइनस साइन एल एन, ये कितना आ जाएगा, एप्सिलॉन नॉट प्लस का के इंटू डी बाई टू। बोलो बात क्लियर, यस और नो मेरे बच्चे। अच्छा जी, ये सारी कहानी अगर आपको समझ में आ गई होगी तो मेरे बच्चे बच्चे गेम ओवर हो जाएगा। आइए अब आइए, अब मैं यहां से क्या करने वाला हूं, सुनिएगा जरा ध्यान से, है ना, ये आपने तो लिख लिया होगा मेरे बच्चे। अब यहां से क्या आ गया है, मैं यहां पर वन अपॉन के ए, ये आ गया मेरे सामने L N two epsilon naught plus का के डी अपॉन टू। बात क्लियर है मेरे भैया, माइनस साइन के साथ लेके चल रहा हूं मैं, माइनस वन अपॉन के A L N epsilon naught minus one upon K A L N epsilon naught, minus minus हो गया plus L N one upon K A L N two epsilon naught plus का के डी अपॉन में कितना आ गया मेरे बच्चे, टू के बराबर आ गया है। ये भी टू, ये भी टू, सर सर बहुत बढ़िया सर, यानी कि टू मैं बाहर लिख सकता हूं, है ना, यानी कि ये हो जाएगा two times K A L N two epsilon naught plus का के डी अपॉन टू, और ये कितना आ जाएगा टू अपॉन के ए, और ये कितना हो जाएगा मेरे बच्चे एल एन एप्सिलॉन नॉट के बराबर हो गया। टू अपॉन के ए को कॉमन ले लीजिए भैया, और ये वन अपॉन सी नेट चल रहा है, अरे बात क्लियर है मेरे बच्चे, टू कॉमन ले लीजिएगा, है ना, तो यहां से टू अपॉन के ए, L N, ये आ जाएगा भैया L N log A minus log B किसके बराबर हो गया, लॉग ए अपॉन वी के बराबर, यानी कि टू एप्सिलॉन नॉट प्लस का के डी अपॉन में कितना आ जाएगा मेरे बच्चे, ये आ जाएगा टू ऑलरेडी रहेगा और एप्सिलॉन नॉट आ जाएगा। बात क्लियर है कि मेरे बच्चे? यानी कि सी नेट निकालना था, गेम ओवर हो चुका है मेरे भाई, देख लो कुछ जरा ध्यान से। यानी कि अगर मैं यहां से लिखता हूं ये किसके बराबर आ जाएगा, सी नेट बराबर। सी नेट किसके बराबर है, के ए, के ए ऊपर है, नीचे कितना आ जाएगा two into L N, L N ये कितना आ जाएगा टू एप्सिलॉन नॉट प्लस का के डी अपॉन में कितना हो जाएगा two epsilon naught. This is the final answer. अच्छा क्वेश्चन था मेरे भाई, अगर आप इस तरीके के क्वेश्चन लगा पा रहे हैं तो आप समझ जाइएगा आपकी फिजिक्स थोड़ी थोड़ी सी अच्छी हो चुकी है। चलिए आइए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, 22, 23, बस दो तीन क्वेश्चन रह गए हैं, सभी लोग ध्यान से सुनेंगे। ये भी क्वेश्चन बड़ा अच्छा है, सभी लोग ध्यान से सुनेंगे। क्या कहा गया कि सर एक Parallel plate capacitor है, यूनिट एरिया का है, मतलब ए बराबर वन है, बहुत बढ़िया। Distance D is filled with the dielectric constant K, K बराबर इतना है। क्या कहा गया, liquid is filled D by three initially, D by three तक है, यहां पर कुछ इस तरीके से फिल्ड है, है ना। Suppose the liquid level is decreases at the speed v, मान लेते हैं ये मेरे सामने कुछ x ड्रॉप कर जाता है, कितना ड्रॉप कर जाता है, v, v वेलोसिटी से x ड्रॉप कर गया, यानी कि एयर में डिस्टेंस कितनी रह गई मेरे भाई, आप मुझे ये बताइए, पहले डिस्टेंस कितनी थी एयर में, टू डी बाई थ्री, अरे बात क्लियर है, और ये कितनी थी मेरे बच्चे, डी बाई थ्री के बराबर थी डायलैक्ट्रिक की। अब इसमें अगर ये x से नीचे आया, x डिस्टेंस ड्रॉप हुआ, तो यानी कि टोटल डिस्टेंस एयर में कितनी हो गई, टू डी बाई थ्री प्लस का x के बराबर। और डायलैक्ट्रिक में डिस्टेंस कितनी हो गई, आपका आंसर होगा डी बाई थ्री माइनस का एक्स के बराबर। बात क्लियर यस और नो मेरे बच्चे? और कितनी स्पीड से आ रहा है, v से, तो v बराबर टाइम के रेस्पेक्ट में लिख सकते हैं, डिस्टेंस बराबर क्या होता है मेरे बच्चे, स्पीड इंटू टाइम के बराबर होता है। चलिए आइए, अब बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन बन चुका है मेरे भाई ये। अब आपने क्या निकालना है, टाइम कांस्टेंट निकालना है। सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए टाइम कांस्टेंट जो होता है मेरे बच्चे, आपका आंसर होगा आर इंटू सी नेट के बराबर होता है। कुछ नहीं करना था मेरे बच्चे, आपको आर तो एज इट इज आर में लिखना था, यहां पर सी नेट का मान निकालना था। क्या आप सी नेट निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। ये कौन सा कॉम्बिनेशन बनेगा मेरे बच्चे, सीरीज कॉम्बिनेशन बनेगा। क्या बनेगा, सीरीज कॉम्बिनेशन। सीरीज कॉम्बिनेशन में सी नेट का मान कैसे निकालते हैं, वन अपॉन सी नेट बराबर, ये किसके बराबर होता है मेरे बच्चे, जल्दी बताइए फटाफट से, one upon C one plus का one upon C two. C one किसके बराबर है, सी वन एयर में डिस्टेंस है, है ना, क्या कह रहा है, हाँ सी वन एयर में है और सी टू हमारे सामने कुछ इस तरीके से है, डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट के का मान दिया हुआ है टू, ठीक है। अब रखते हैं, ध्यान से सुनेंगे, कोई भी छोड़कर नहीं जाएगा मेरे भाई। क्या होगा, एयर में डिस्टेंस कितनी होती है, epsilon naught into A upon D किसके बराबर है मेरे भैया, टू डी बाई थ्री प्लस में कितना है मेरे बच्चे, एक्स के बराबर है। बात क्लियर है मेरे बच्चे? अब ऐसे ही यहां पर हमारे सामने के टू, सी टू कैसे रखेंगे, K epsilon naught into A upon में कितना आ जाएगा मेरे बच्चे, डी बाई थ्री माइनस का कितना हो जाएगा मेरे बच्चे, एक्स के बराबर हो जाएगा। क्लियर है? के का मान कितना दे रखा है मेरे बच्चे, टू के बराबर दे रखा है, के बराबर टू लिख दिया, कोई दिक्कत क्या मेरे भाई, बिल्कुल सही चल रहा है मामला। One upon epsilon naught A मैंने बाहर लिख लिया, अंदर क्या बचा मेरे बच्चे, यहां से बचा टू डी बाई थ्री प्लस का एक्स, यहां से टू का दोनों तरफ डिवाइड कर दीजिएगा, ये कितना आ जाएगा डी बाई सिक्स माइनस का कितना हो जाएगा मेरे बच्चे, एक्स बाई टू के बराबर, और ये चला था वन अपॉन सी नेट के बराबर। बात क्लियर है? अब आइए one upon epsilon naught A, ये आ जाएगा मेरे बच्चे टू डी बाई थ्री प्लस का डी बाई सिक्स, ये आ जाएगा सिक्स, और ये हो जाएगा मेरे बच्चे टू थ्री टू जा टू टू जा फोर, फोर प्लस का फाइव कितना हो जाएगा, प्लस का वन फाइव है ना, प्लस का कितना हो जाएगा मेरे बच्चे, एक्स बाई टू के बराबर बच जाएगा, एक्स प्लस का है और ये minus x by two minus का है, ठीक है। अब आप यहां पर एलसीएम ले लीजिएगा मेरे बच्चे, सिक्स एलसीएम ले लेंगे यहां पर, यहां पर मैंने सिक्स एलसीएम ले लिया मेरे बच्चे, ध्यान से सुनते रहिए। सिक्स एलसीएम लिया तो यहां आएगा फाइव डी प्लस का कितना आ जाएगा थ्री एक्स, और ये हो जाएगा मेरे बच्चे कुछ इस तरीके से one upon epsilon naught A, ये आ जाएगा one upon C net. X बराबर वी टी रख सकते हैं, बिल्कुल सर आंसर समझ में आ रहा होगा मेरे भाई, यानी कि सी नेट किसके बराबर आ चुका है, आपका आंसर होगा epsilon naught A into five D plus का थ्री एक्स की जगह क्या लिख सकता हूं मैं, वी टी, अपॉन में क्या लिखना है मेरे बच्चे, six epsilon naught into A. अच्छा ये उल्टा आएगा, six epsilon naught into A, area तो वन दे रखा है ना, हाँ क्योंकि एरिया आ ही नहीं रहा है आंसर में। फाइव डी प्लस का कितना आ जाएगा मेरे बच्चे, थ्री इंटू वी टी। अब आप जब इसका आर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये निकल कर आ जाएगा मेरे बच्चे, टाइम कांस्टेंट के बराबर आ जाएगा। This is the final answer. समझ में आया मेरे बच्चे? चलिए आइए अगला क्वेश्चन मेरे भाई। इस क्वेश्चन को बड़ा आसानी से डील करना है, डरना नहीं है क्वेश्चन को देख के। आइए जरा ध्यान से, आप मुझे ये बताइए, क्या आप टाइम पीरियड का फॉर्मूला जानते हैं सिंपल पेंडुलम के लिए? यस सर। टी बराबर क्या होता है, टू पाई अंडर रूट में एल अपॉन जी, बट ये जी कौन सा होता है, इफेक्टिव एक्सेलरेशन होता है। यानी कि अगर मैं ये कहता हूं कि अगर इस बॉडी पर या इस पेंडुलम पर कितना इफेक्टिव एक्सेलरेशन लग रहा है, अगर मैंने वो निकाल लिया तो मेरा काम चल जाएगा। चलिए आइए, अब आप मुझे ये बताइए, एक तो इसका वेट लगेगा, वेट कहां लगेगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में, और वो किसके बराबर लगेगा, mg।
यानी कि मास को अगर हटा देंगे तो एक्सेलरेशन आ जाएगा। अब इस पर एक इलेक्ट्रिक फोर्स भी लगेगा, इलेक्ट्रिक फोर्स की डायरेक्शन प्लस से अवे होगी, माइनस की क्या होगी, टुवर्ड्स, और वो F बराबर क्या होगा मेरे बच्चे, Q इंटू E के बराबर होगी। बात क्लियर है क्या? अगर मैं इसका एक्सेलरेशन निकालता हूं, जब ये यहां पर जाएगा तो ये A into, uh, mass into acceleration. अरे बात क्लियर है क्या? यानी कि एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा, Q E अपॉन M के बराबर, और डाउनवर्ड में एक्सेलरेशन कितना लग रहा था, G के बराबर। दो वेक्टर हैं, वेक्टर क्वांटिटी है, एक एक्सेलरेशन लग रहा है क्यू ई बाई एम, एक एक्सेलरेशन लग रहा है जी, तो क्या आप नेट एक्सेलरेशन नहीं निकाल सकते हो? निकाल दोगे। सर नेट एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा मेरे बच्चे, अंडर रूट में। भैया आप मुझे दो वेक्टर हैं, एक वेक्टर है क्यू ई बाई एम और एक वेक्टर है मेरे बच्चे जी के बराबर, तो आप इनका नेट एक्सेलरेशन नहीं निकाल सकते क्या? निकाल दीजिएगा मेरे भैया। जी इफेक्टिव कितना रखोगे, अंडर रूट में जी स्क्वायर प्लस का कितना हो जाएगा, Q square E square upon में कितना हो जाएगा, एम स्क्वायर। ये कंप्लीट का होल स्क्वायर है मेरे भाई। बात समझ में आ गई क्या? ये वाली वैल्यू पुट कर दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा टाइम पीरियड का फॉर्मूला। बात क्लियर है? देखो क्वेश्चन टफ नहीं था मेरे भाई, बट आपको अप्रोच लगानी है। अगर आपके अंदर अप्रोच डेवलप हो पा रही है तो आप क्वेश्चन को आसानी से सीखते हुए चलेंगे। आइए अगला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में भी है आपके सामने। अब हाफ से डाइलेक्ट्रिक फील्ड कर दे, अब बताए कि सर हमारे सामने टेन थीटा निकालो, कैसे निकालोगे? सर अगेन वही कहानी। आप मुझे ये बताइए, अगर ये यहां पर कुछ इस तरीके से जाएगा, है ना, एक सिंपल डाइलेक्ट्रिक है, बहुत बढ़िया सर, हमारे सामने कुछ इस तरीके से है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है मेरे भाई। आपको क्या कहा गया सर, ये कुछ जब ये ऐसे आ जाएगा, फोर्स इस पर ऐसे लगेगा, क्यों ही, वेट कितना लगेगा मेरे बच्चे, एमजी, है ना, और ये आ जाएगा मेरे बच्चे थीटा। अगर ये आएगा थीटा तो ये भी थीटा आएगा। बात क्लियर है मेरे बच्चे? और ये क्यू ई है और ये एम जी है, तो टेन थीटा किससे निकाल लूंगा, मुझे टेन थीटा ही निकालना था। टेन थीटा किसके बराबर हो गया मेरे बच्चे, बोलो फटाफट से, ये हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन में कितना हो जाएगा मेरे बच्चे, बोलो, है ना, ये थीटा तो ये भी थीटा है ना, M G Q E by M G के बराबर हो जाएगा, है ना भैया, Q E by M G, क्योंकि ये क्यू ई आएगा ना मेरे बच्चे, ये एम जी होगा कंपोनेंट, और ये किसके बराबर होगा, क्यू ई, पैरेलली शिफ्ट करोगे क्यू ई बाई एम जी के बराबर। यानी कि अब आपको ई का मान निकालना है, बस क्यू ई बाई एम जी तो हमारे सामने ऑप्शन में है ही, टेन इनवर्स में आएगा बिल्कुल। ई का मान कैसे निकालोगे यहां पर, इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे निकालोगे, बात यह है अगर मुझे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी होगी तो आपको क्या कहा गया है, C1 तब है formed by the capacitor without the medium, मतलब जब ये है C1 और ये कितना है मेरे बच्चे C2।
क्या आप नेट कैपेसिटेंस निकाल सकते हैं? निकालिए, आइए निकालते हैं। वन अपॉन सी नेट, बहुत बढ़िया सर, कैसे लिखोगे? One upon C one plus का कितना लिखोगे? वन अपॉन सी टू। बात क्लियर है मेरे भाई? तो सी नेट किसके बराबर आ गया? आपका आंसर हो जाएगा C one C two upon में कितना आ जाएगा? सी वन प्लस का सी टू। अब मुझे जुगाड़ बैठाना है कि मुझे सी और ई के बीच में रिलेशन देखना है, और ई किसके बराबर होगा? ई होगा वी वन प्लस का वी टू अपॉन टू के बराबर। सर आइए कैसे निकालोगे मेरे बच्चे? अब आप मुझे ये बताइए, सी नेट मुझे यहां पर सी टू दे रखा है, तो सी वन का मान आप कैसे निकालोगे? यहां पर ये एयर में डिस्टेंस कितनी रह जाएगी? डी माइनस टी के बराबर। तो ये हो जाएगा epsilon naught into A upon में कितना लिख सकता हूं मेरे बच्चे? डी माइनस टी के बराबर लिख सकता हूं। अरे बात क्लियर है कि मेरे भाई? क्या मैं सी वन की जगह यहां पर कुछ इस तरीके से लिख सकता हूं क्या मेरे बच्चे? Epsilon naught into A upon में कितना आ गया मेरे बच्चे? डी बाई डी के बराबर। देख लो मेरे बच्चे, जुगाड़ लगा रहा हूं मैं, C one plus C two आ गया, डी माइनस टी आ गया है, बहुत बढ़िया सर, सी टू आ गया है। एप्सिलॉन नॉट ए को रिप्लेस करना है, कैसे रिप्लेस करूंगा? अब आप मुझे ये बताएंगे मेरे बच्चे कि electric field between the parallel plate capacitor हम कैसे निकाल देते? आपका आंसर होगा electric field between the parallel plate capacitor किसके बराबर होती थी? सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। ये हम सीख चुके हैं मेरे बच्चे, चैप्टर नंबर वन के अंदर भी सीखा है हमने। और सिग्मा बराबर क्या होता है? क्यू अपॉन ए के बराबर है। तो ये हो गया मेरे बच्चे क्यू अपॉन ए के बराबर। अब मैं यहां पर बहुत ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को, बहुत ध्यान से सुनना है मेरे बच्चे। अगर आपको ई निकालना था और ई किसके बराबर है? Q upon A epsilon naught के बराबर है। क्या ये Q C net, Q बराबर सी वी लिख सकता हूं? C into V, V net कितना आ जाएगा? नेट पोटेंशियल कितना हो जाएगा? वी वन प्लस का वी टू लिखेंगे, क्योंकि भैया पोटेंशियल का डिफरेंस लेकर चलोगे। अरे बात क्लियर है क्या भैया, है ना? तो यहां से कितना आ जाएगा? ई बराबर dv by D R. भैया ई बराबर minus dv by D R, potential final minus initial, initial कितना है? V two divide by D, minus minus क्या हो जाएगा मेरे बच्चे? प्लस। अब सुनिएगा जरा ध्यान से, अब यहां से मुझे क्या करना है? ए एप्सिलॉन नॉट. क्या मैं सी नेट का मान यहां पर रखूं? रखता हूं sir, C two into epsilon naught A upon में कितना है मेरे बच्चे? सी वन प्लस का सी टू, और ये कितना है बच्चे? डी माइनस का टी, इंटू में कितना आ गया? ए एप्सिलॉन नॉट, और ये आ गया मेरे बच्चे वी वन प्लस का वी टू के बराबर। ये खत्म, ये खत्म, गेम ओवर हो गया मेरे भाई। देख लो जरा ध्यान से, ई का मान रख दीजिएगा C two into V one plus का वी टू अपॉन में कितना आ गया? सी वन प्लस का C two into D minus का टी। टेन थीटा करना तो थीटा बराबर कितना आ जाएगा? इतना इनवर्स आ जाएगा, थीटा बराबर टेन इनवर्स ई का मान रख दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। बात समझ में आ गई भाई? तो इस वीडियो के अंदर हमने बहुत ही जबरदस्त और दमदार क्वेश्चन कर लिए भैया। पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के जितनी आपकी अप्रोच हो सकती थी उस अप्रोच से ऊपर लेकर गया हूं मेरे भाई।
अगली जो वीडियो रहेगी, नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे आप लोगों के साथ एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर। अगर मैं एक कैपेसिटर को किस तरीके से डील करता हूं वहां पर हम अच्छे से सीखेंगे। डेफिनेटली बच्चे इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, मजा आ गया होगा। मिलते हैं बच्चे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।